Hello students, welcome back to the amazing platform of NCERT Wallah and this is Yashika ma'am. और आज हम स्टार्ट करेंगे बेटा biodiversity and conservation का रिवीजन लेक्चर। ये लेक्चर Recorded फॉर्म में आपको दिया जा रहा है बेटा, ठीक है, लेकिन आपको चाहे रिवीजन Recorded फॉर्म में मिले या लाइव फॉर्म में मिले, आपकी प्रैक्टिस रिवीजन नहीं रुकनी चाहिए, because अगले, अ, महीने आपका पेपर है Biology का। अब ये मत बोलना मैम 26 फरवरी से ही स्टार्ट हो रहा है, मैं Biology के रिस्पेक्ट में बात कर रही हूँ। सो यस, तो स्टार्ट करते हैं हम अपना revision lecture for this chapter. जैसा कि चैप्टर का नाम है बेटा biodiversity and conservation, तो सबसे पहले हम क्या बात करेंगे अबाउट biodiversity. एंड then अगर हमें biodiversity के बारे में पता चल गया तो हम देखेंगे there are so many reasons जिसकी वजह से biodiversity हमारे अर्थ की घटती चली जा रही है। तो उस घटती हुई biodiversity को बचाना क्यों है और कैसे है, यही पढ़ना है हमें इस चैप्टर में। So let's get started with the chapter. सबसे पहले लेट्स गेट स्टार्ट कि biodiversity क्या होती है। अगर आप ध्यान से देखोगे बेटा तो इसमें दो वर्ड आ रहा है, एक डाइवर्सिटी और एक बायो। डाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है बेटा? वैरायटी। अगर आप अपने आसपास थोड़ी नज़र घुमा करके देखो, क्या इकलौते स्पीशीज हो आप इस प्लैनेट अर्थ पर? और आपको ऐसा लगता भी है क्या कि आप अकेले इस प्लैनेट अर्थ पर सर्वाइव कर सकते हो? तो बेटा ये आपकी गलत फहमी है, ऐसा नहीं होता, because हर ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म पे इंटरडिपेंडेंट होता ही है और ऐसा होना भी चाहिए अगर आप चाहते हो हमारे इकोसिस्टम हेल्दी हो। NCERT ने बहुत, अ, अच्छे से इंट्रोड्यू-, इंट्रोड्यूस किया है इस लेक्चर को। स्टार्टिंग में लिखा हुआ है कि अगर कोई दूसरे प्लैनेट से एलियन आए, कोई मिल गया टाइप्स है ना, जादू आ जाए बेटा, तो वो पता है बहुत अमेज्ड हो जाएगा हमारे यहाँ की इस अर्थ की इस प्लैनेट की डाइवर्सिटी को देख करके, क्योंकि हमारे प्लैनेट अर्थ पर भिन्न-भिन्न प्रकार के स्पीशीज दिखते हैं और उसी भिन्न-भिन्न प्रकार के स्पीशीज को हम कहते हैं वैरायटी एंड वेरिएबिलिटी। एंड इसी वैरायटी एंड वेरिएबिलिटी को हम एक टर्म देते हैं, हम नहीं बेटा, दिग्गज लोग हैं, साइंटिस्ट लोग हैं, उन्होंने टर्म दिया है जिसका नाम है biodiversity. So light red slide the definition अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या लिखोगे? वैरायटी, क्या लिखोगे बेटा? Variety and variability, variety and variability of different life forms, different life forms present on this planet Earth, present on this planet Earth. ये टर्म NCERT कहती है किसने पॉपुलराइज किया था? Term was popularised by एडवर्ड विल्सन। ठीक है। अच्छा एक और चीज़ बेटा, जब मैं आपको ये चैप्टर पढ़ा रही हूँ ना तो I am teaching the entire NCERT, because मुझे पता है कुछ दूसरे बोर्ड्स के बच्चे भी आकर के यहाँ से रिवाइज करते हैं, तो मैं नहीं चाहती उनका नुकसान हो, इसलिए I am going to teach the entire topic. और I guess more और लेस सीबीएसई में भी ऐसा इसमें से बहुत ज़्यादा पार्ट डिलीटेड नहीं है। हाँ, ऑर्गेनिज्म वाला पार्ट जो हमने रिवाइज किया दैट वाज डिलीटेड, बट मैं पढ़ाते वक्त भी आपको बताया था कि दूसरे बोर्ड के स्टूडेंट्स भी होंगे, इस वजह से उनकी डिमांड होती है कि उनको पूरा चैप्टर पढ़ाया जाए, तो पूरा पढ़ाया गया है। सीबीएसई वालों को तो पता है, सीबीएसई वाले स्मार्ट होते हैं ना, <laughs> उनको पता है पॉपुलेशन पार्ट उनको करना है, ठीक है। एंड यस, I guess आपके स्कूल में भी पूरा ही चैप्टर पढ़ाया जाता होगा, आप अपने हिस्से का पोर्शन पढ़ लो। Next we are going to discuss the three levels of biodiversity, या आप कह सकते हो थ्री टाइप्स ऑफ biodiversity. तो कौन-कौन से तीन टाइप्स होते हैं बेटा? NCERT हमें पढ़ाती है एक जेनेटिक डाइवर्सिटी, वो डाइवर्सिटी जो एग्जिस्ट करती है at the level of gene. एक NCERT पढ़ाती है बेटा हमें स्पीशीज डाइवर्सिटी, जो एग्जिस्ट करती है at the level of species. And एक NCERT पढ़ाती है हमें बेटा इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जो एग्जिस्ट करती है at the level of ecosystem, या आप कह सकते हो at the level of community. ठीक है। अच्छा, बच्चे कहते हैं कि मैम क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करा दिया करो। बेटा अभी आप रिवाइज कर लो, सैम्पल पेपर डिस्कशन होगा तो क्वेश्चन भी डिस्कस हो जाएगा, तो आप टेंशन मत लो। आप टेंशन बहुत ज़्यादा लेते हो, पढ़ाई करो, ठीक है। सो ये तीन लेवल ऑफ डाइवर्सिटी अब हम करेंगे डिस्कस इन डिटेल। तो ये देखो NCERT का ही, अ, तीन टाइप ऑफ डाइवर्सिटी हमने लिया हुआ है। सबसे पहला आप देख सकते हो हेडिंग इज जेनेटिक डाइवर्सिटी। तो नाम में आपको मतलब समझ में आ रहा होगा, वो डाइवर्सिटी जो एग्जिस्ट करती है at the level of gene. जैसे फॉर एग्जाम्पल बेटा, हम सब एक स्पीशीज हैं, हमारा स्पीशीज कौन है? What we are, we are homo sapiens. आप भी होमोसेपियंस हो, जितने बच्चे लेक्चर्स देख रहे हैं उसमें से कोई एलियन तो नहीं है, है ना। भले एक दूसरे को छुड़ाने के लिए ज़रूर कह देते होगे कि हाँ तू तो एलियन है, बट ऐसा तो है नहीं। उनके पास भी दो आँख है, ठीक है, एक नाक है, दो कान है, वो भी हमारी तरह बोल सुन सकते हैं, ऐसे ही चलते हैं। They are also have brain, है ना, हमारे जैसे वो भी एडवांस है। बट क्या एक स्पीशीज होते हुए भी हम बिल्कुल आइडेंटिकली सिमिलर हैं? नहीं है, है ना। क्यों? क्योंकि हमारा जो जेनेटिक मेकअप है, हमारे जीन के लेवल्स हैं, ठीक है, एलिलिक वेरिएशन एग्जिस्ट करता है। ये सब आपने पढ़ा है ना मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में, और आपको पता है कि जो हमारा जीन है, ठीक है, जो हमारे न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस हैं, they are not same. That means एक स्पीशीज के अंदर भी जेनेटिक लेवल पर डिफरेंस आ सकता है, जिसकी वजह से you get to see so many variation. इसी वेरिएशन, इसी डाइवर्सिटी को नाम क्या दिया जाता है बेटा? जेनेटिक डाइवर्सिटी। जैसे आम एक स्पीशीज है, Mangifera indica is one species, but आपको मार्केट में इसके कितने वैरायटीज मिलते हैं? क्यों मिलता है वैरायटी बेटा? क्योंकि एक स्पीशीज के अंदर भी जेनेटिक लेवल पर डिफरेंस हो सकता है, उसी की वजह से you get to see so many varieties of mango हमारे मार्केट में। Same goes with the rice. Rice तो एक ही वैरायटी है ना बेटा, बट इसके कितने सारे वैरायटी आप खाते हो, सुने हो, मार्केट में मिलता है। अगेन क्यों? जेनेटिक लेवल में डिफरेंस की वजह से। ठीक है, तो हम पढ़ते हैं NCERT क्या लिखती है। सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाए जेनेटिक डाइवर्सिटी क्या होती है, तो आप लिखोगे डाइवर्सिटी एट जीन लेवल या एलिलिक लेवल भी बोल सकते हो। ठीक है, देखो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, एक single species might show high diversity at genetic level over its distributional range. एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, जेनेटिक लेवल किस पे डिपेंडेंट होती है बेटा? अपने डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज पर। इसको समझाने के लिए NCERT ने एक एग्जाम्पल लिया है प्लांट का। उस प्लांट का नाम है रॉवोल्फिया वॉमिटोरिया। रॉवोल्फिया वॉमिटोरिया कहाँ मिलती है बेटा? ये इंडिया का हिमालयन रीजन है जो एक्सटेंड होता है। ठीक है, अब ये रॉवोल्फिया वॉमिटोरिया डिस्ट्रीब्यूटेड होती है डिफरेंट हिमालयन रेंज में। तो ये देखा गया है कि जो रॉवोल्फिया वॉमिटोरिया का अगर तुम्हारा डिस्ट्रीब्यूशन का रेंज बदल रहा है, मान लो एक रॉवोल्फिया वॉमिटोरिया यहाँ मिल रहा है, दूसरा यहाँ मिल रहा है, तीसरा यहाँ मिल रहा है, तो सबसे जो केमिकल एक्सट्रैक्ट किया जाता है रॉवोल्फिया वॉमिटोरिया से एक बहुत इंपॉर्टेंट केमिकल एक्सट्रैक्ट किया जाता है जिसको मेडिकल फील्ड में बहुत अच्छे से इस्तेमाल करते हैं। उस केमिकल का नाम है बेटा रेसरपीन। ये काफी पोटेंशियल एक्टिव केमिकल है in treating so many diseases. ठीक है, तो ये जो केमिकल निकालते हो ना, इसके अमाउंट में वेरिएशन आता है। और ये अमाउंट में वेरिएशन क्यों आ रहा है बेटा? क्योंकि तुमने यहाँ से रेसरपाइन निकाला, ये अलग जगह पे प्रेजेंट है, यहाँ से निकाला, ये अलग जगह पे प्रेजेंट है, यहाँ से रेसरपीन निकाला, ये प्लांट अलग जगह पर प्रेजेंट है। तो रेसरपीन का अमाउंट वेरी करता है और ये वेरिएशन डिपेंड करती है कि वो प्लांट किस जगह पर डिस्ट्रीब्यूटेड है। इसीलिए NCERT लिखती है कि हमारा genetic variation it is dependent on the distributional range. ये जो केमिकल है रेसरपीन, रेसरपाइन भी बोलते हैं बच्चे, ठीक है, दोनों सही है आपके लेवल पर। तो ये रेसरपीन का अमाउंट भी वेरी करेगा और इसका पोटेंशियल टू ट्रीट डिजीज ये भी वेरी करता है, और ये वेरिएशन डिपेंडेंट है कि तुम उस केमिकल को, रेसरपाइन को किस प्लांट से निकाल रहे हो और वो कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है। नेक्स्ट देखो क्या लिखा हुआ है, एक जो जेनेटिक वेरिएशन है it is shown by the medicinal plant, नाम है रॉवोल्फिया वोमिटोरिया, ये ग्रो करता है इन डिफरेंट हिमालयन रेंजेस और it might be in terms of the potency. Potency का मतलब है potential and the concentration of the active chemical reserpine जो इंडिया प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो वेरिएशन आती है with respect to the amount and the chemical potential of that reserpine. Next example ने दिया है कि मार्केट में पचास हजार जेनेटिकली डिफरेंट स्ट्रेन्स राइस के मिलते हैं और हजार वैरायटीज मैंगो के मिलते हैं। ये तीनों एग्जाम्पल्स किसके हैं? जेनेटिक डाइवर्सिटी के। नेक्स्ट हमारा डाइवर्सिटी है बेटा स्पीशीज डाइवर्सिटी। वो डाइवर्सिटी जो एग्जिस्ट करता है at the level of species, तो हम उसको क्या कहते हैं बेटा? स्पीशीज डाइवर्सिटी। जैसे हमारे इंडिया में ये हमारा क्या है बेटा, वेस्टर्न घाट नीचे की तरफ, और इधर की तरफ क्या है बेटा, this is Western Ghat and this is Eastern Ghat. तो NCERT में लिखा हुआ है कि दोनों घाट की एम्फीबियन की स्पीशीज डाइवर्सिटी देखी गई थी, तो पता चला कि वेस्टर्न घाट की जो एम्फीबियन की स्पीशीज डाइवर्सिटी है वो ज़्यादा है as compare to the Eastern Ghat. तो diversity at the level of species हम स्पीशीज डाइवर्सिटी कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर इन्होंने एक्सप्लेन किया है कि Western Ghat have a greater amphibian species diversity than the Eastern Ghats, ठीक है। Next comes our third type of diversity जिसका नाम है इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, मतलब इकोसिस्टम वाली डाइवर्सिटी। अगर तुम अपने इंडिया को देखो बेटा, इंडिया के पास डेजर्ट भी है, इंडिया के पास पहाड़ भी हैं, इंडिया के पास एस्चुरीज भी हैं, इंडिया के पास मैंग्रोव्स भी हैं, इंडिया के पास अपना ओशन भी है, ठीक है, रिवर भी है, ठीक है, कोरल रीफ्स भी हैं। तो इंडिया इतने सारे इकोसिस्टम में डाइवर्स है और होनी भी चाहिए बेटा। इंडिया का आधे से ज़्यादा हिस्सा ट्रॉपिक रीजन्स में लाई करता है और tropic regions they are rich in biodiversity. तो जब इंडिया की इकोसिस्टम डाइवर्सिटी आप दूसरे कंट्री लाइक नॉर्वे से कंपेयर करोगे तो नॉर्वे में इतना वैरायटी ऑफ इकोसिस्टम नहीं मिलता है। इसीलिए हम कहते हैं इंडिया हमारी बेहतरीन इकोसिस्टम डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, जब हम डाइवर्सिटी कहाँ पर देखें, at the level of ecosystem, तो हम उसको बोलते हैं इकोसिस्टम डाइवर्सिटी। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास डेजर्ट्स है, रेन फॉरेस्ट है, मैंग्रोव है, ये खुद में एक इकोसिस्टम है। कोरल रीफ्स है, इकोसिस्टम पूरा चैप्टर आप पढ़ चुके हो, ठीक है। वेटलैंड्स है, एस्चुरीज। एस्चुरीज पता है क्या होता है बेटा? ज्योग्राफी में पढ़ा होगा छोटी क्लासेस में, नहीं पढ़ा तो सुन सकते हो। जब रिवर बॉडी एक फ्रेश वाटर बॉडी है, वो फ्रेश वाटर बॉडी जब मरीन वाटर बॉडी से मिलती है तो ट्रांजिशन जोन एक क्रिएट होता है, ठीक है, और उस ट्रांजिशन जोन को हम कहते हैं एस्चुरीज, और दे आर हाईली प्रोडक्टिव बेटा, ठीक है। And alpine meadows, alpine meadows क्या होता है? वो कोनिफर ट्रीज होते हैं ना, उनके ग्रुप को हम कहते हैं। उसके बाद तो India has a greater ecosystem diversity than a Scandinavian country like Norway. ठीक है, तो देखो यहाँ पर लिखा भी हुआ है इंडिया, अगर क्वेश्चन पूछा जाता है क्यों कहते हैं, तो तुम बोलोगे आंसर में लिखोगे कि इंडिया के पास ज़्यादा इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है बाकी के कंट्रीज से, और उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि हमारे पास इतने different type of ecosystem present है। We have coral reefs, rain forest, wetlands, estuaries, alpine meadows, desert and mangroves. Next हमारा जो टॉपिक है NCERT का हेडिंग कि एक्चुअली में कितने स्पीशीज हमारे इस प्लैनेट अर्थ पर हैं और उसमें से इंडिया में कितने हैं, because obviously we are studying in India, है ना। तो हमारे NCERT के हिसाब से जो डेटा दिया हुआ है वो लिखा हुआ है कि अगर हम IUCN की बात करें, IUCN क्या है बेटा? International Union of Conservation of Nature and Natural Resources. इन्होंने 2004 में जो भी इनके पास इन्वेंट्रीज मौजूद थे, सर्वे डेटा सबका मिला करके इन्होंने ये कंक्लूजन किया कि हमारे पास 1.5 मिलियन स्पीशीज हैं और इस 1.5 मिलियन स्पीशीज में नोन, जिसकी आइडेंटिफिकेशन ढूंढ लिया गया था, नामकरण दे दिया गया था, तो नोन एंड डिस्क्राइब स्पीशीज है। बेटा 1.5 मिलियन का मतलब क्या है? 15 लाख से ज्यादा स्पीशीज है। बट स्पीशीज की जो गेस वर्क था, चलो इन्होंने तो काफी सर्वे वगैरह करके किया होगा, और भी डिफरेंट साइंटिस्ट थे बेटा जो कहते थे कि नहीं हमारे यहाँ पर इससे भी ज्यादा स्पीशीज है। बहुत सारे साइंटिस्ट ने तुक्का मारा बेटा, लेकिन सबके तुक्के से रिजल्ट हम नहीं निकालते हैं। तो देखो सबसे सही तुक्का किसका माना जाता है? रॉबर्ट मे जी का। रॉबर्ट मे ने भी तुक्का लगाया बेटा, गेस वर्क किया, बट हमारे जैसा गेस वर्क नहीं होता है कि हम हवा में तीर मारते हैं, नहीं, इन्होंने भी जो गेस वर्क किया था, because they were scientist no, तो क्या करते थे, उनके पास जो भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती थी थोड़ा सा थ्योरी लगाते थे, हाइपोथेसिस बनाते थे और अपनी बिलीफ के अकॉर्डिंग वो गेस मारते थे, ऐसे ही नहीं कुछ भी कर बोल देते थे, है ना। तो अकॉर्डिंग टू रॉबर्ट में इन्होंने बोला कि जो ग्लोबल biodiversity है वो कहीं ना कहीं 7 मिलियन स्पीशीज के बराबर है, जिसमें डिस्क्राइब्ड और अनडिस्क्राइब्ड दोनों हैं। और इनके हिसाब से चलो तो ये 7 मिलियन में जो हम 7 मिलियन बता रहे हैं इसमें से 22% ऑफ स्पीशीज को ही हमने कंसिडर किया है। That means अभी और स्पीशीज हैं जिनको डिस्कवर करना बाकी है। क्लियर हो गया? अब दूसरे साइंटिस्ट लोगों ने जो तुक्का मारा था उनके गेस को हमने सबको निगलेक्ट मतलब हटा दिया, खारिज कर दिया। इनका ही गेस वर्क सबसे अच्छा माना गया था क्योंकि इन्होंने जो थ्योरीज पुट ऑन की थी उससे बाकी के सारे साइंटिस्ट कन्विंस हो गए थे कि हाँ रॉबर्ट मे जी का जो कैलकुलेशन है ये बिल्कुल सही है, ठीक है। और इस कैलकुलेशन के अनुसार मैं आपको देखो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताती हूँ हमारे अर्थ biodiversity के। तो NCERT में देखो बेटा, ये तीन पाई चार्ट्स दिए हुए हैं। इन पाई चार्ट्स में what has been given, different taxonomic groups में कौन रिचेस्ट है, कौन सबसे कम है। तो इन्होंने इनवर्टिब्रेट्स का एक अलग पाई चार्ट बनाया है, वर्टिब्रेट्स का अलग और प्लांट्स का अलग। अगर मैं इनवर्टिब्रेट्स की बात करूं तो सबसे ज्यादा कौन है? Insecta, it is the largest, मतलब सबसे ज्यादा स्पीशीज रिच कौन है? इंसेक्टा। एंड ये तो आपको भी पता है बेटा, क्लास 11 में पढ़ा है, Insecta is the largest class, है ना। And phylum Arthropoda, because Insecta lies under the phylum Arthropoda. इसके बाद किसका नंबर आता है? अदर एनिमल ग्रुप्स जो इनवर्टिब्रेट्स कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद आता है हमारे मोलस्क भाई साहब, एंड then आते हैं हमारे क्रस्टेशियंस। अगर मैं वर्टिब्रेट्स की बात करूं तो वर्टिब्रेट्स में बेटा पाई चार्ट रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। What they gonna do, they gonna remove the all labellings and you will have to identify, ठीक है। जब सैम्पल पेपर करोगे, जब हम कुछ क्वेश्चंस आपको कराएंगे तो आप देखना वहां पर, अ, graph related questions, pie chart related questions कैसे आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्टिब्रेट्स एंड पीवाईक्यू में भी पूछा हुआ है इससे रिलेटेड क्वेश्चन, अगर आपने सॉल्व किया होगा तो, ठीक है। सो वर्टिब्रेट्स में आप देखो सबसे ज्यादा कौन है? फिशेस, ठीक है। फिशेस के बाद आप देखो बर्ड्स, बर्ड्स के बाद देखो रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स से कम किसका है? एम्फीबियंस, एम्फीबियंस से भी कम किसका है? मैमल्स। तो सबसे कम, अ, taxonomic rich group in vertebrate is mammal, सबसे हाईएस्ट फिशेस। अगर मैं प्लांट्स की बात करूं तो फंजाई और एंजियोस्पर्म सबसे ज्यादा डोमिनेंट है। क्यों बेटा? क्योंकि ये अडेप्ट कर जाते हैं। जो अच्छे से अडेप्ट कर जाएगा हमारे चेंजिंग एनवायरनमेंट में, उसके रहने के चांसेस हमारे एनवायरनमेंट में ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए इनका नंबर ज़्यादा है। एक बहुत आश्चर्यचकित बात यह है बेटा, फंजाई किसी भी एंगल से प्लांट नहीं है, बट शुरुआती तौर पर बहुत पुराने टाइम पर जब स्टडी चल रही थी, क्लासिफिकेशन चल रही थी, तो इलेवेंथ क्लास का याद करो, लीनियस जी ने फंजाई को on the basis of cell wall किस किंगडम में प्लेस किया था? किंगडम प्लांटे में। तो उस थ्योरी के अकॉर्डिंग इसको भी प्लांट कंसिडर किया गया है, बट आपको भी पता है फंजाई एक अलग किंगडम को बिलोंग करता है, किंगडम प्लांटे के अंदर फॉल नहीं करता है, ठीक है। But yes, fungi and angiosperm they were dominant because इनकी अच्छी अडेप्टेबिलिटी थी, ठीक है। सबसे कम है लाइकेंस, तो हो सकता है आने वाले टाइम पे चल भी बसे, ठीक है। नंबर कम है, that means ऑलरेडी कम है। अगर इनको एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया गया जो करते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका इस्तेमाल किया जाता है कमर्शियली, तो ये ख़त्म भी हो सकता है, ठीक है। एंड मॉसेज एंड एलीज का भी ज़्यादा कुछ खासा परसेंटेज है नहीं, एल्गी का फिर भी कंपैरेटिवली इन सब में से करोगे तो ठीक ठाक परसेंटेज है।
अब एक चीज देखने की बात है कि हमने इन तीनों पाई चार्ट्स में प्रोकैरियोट्स को कहीं पे भी कंसिडर नहीं किया है। तो इस पाई चार्ट के नीचे ये जो तीन चार पाँच लाइन लिखी हुई है ना बेटा, इसमें ये रीजन बता रहे हैं कि why prokaryotes were not included in taxonomic studies में। एक्चुअली बेटा आपको पता है पा-, जो प्रोकैरियोट्स होते हैं bacteria, they are very microscopic, है ना। अगर तुम उनका नंबर काउंट करना शुरू कर लोगे ना तो उनका अकेले का नंबर मिलियंस में चला जाएगा, जो बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट नहीं लगेगा किसी को, क्योंकि हम कह रहे हैं इन सब का मिलाकर के सात मिलियन है। अकेला बैक्टीरिया का काउंट करना, स्टडी करना शुरू कर लोगे ना, उन्हीं का नंबर मिलियंस में भाग जाएगा। और बैक्टीरिया के लिए हमारे पास कोई, अ, ऐसी स्टडी मौजूद नहीं थी उस टाइम पर। अगर हम क्लासिकल अप्रोच लेकर के चलते तो वो सुटेबल नहीं था, बायोकेमिकल इन्वेस्टिगेशन लेकर के चलते तो इनका अकेला का नंबर मिलियंस में चला जाता। हर बैक्टीरिया को तुम कल्चर भी नहीं कर सकते, और अगर कल्चर नहीं करोगे लैब में तो पता कैसे चलेगा, तो स्टडी कैसे कर पाओगे। और बैक्टीरिया का एक्चुअल नंबर कितना है ये साइंटिस्ट अवेयर नहीं थे। ये तीन चार रीजंस की वजह से bacteria were not considered to be a part of the study. ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, आप इस तरीके से क्वेश्चन का आंसर करोगे। क्वेश्चन पूछा जाएगा why prokaryotes were not considered to be a part of the taxonomic study, तो रीजंस हैं चार। सबसे पहले देखो क्या लिखा हुआ है, बायोलॉजिस्ट को पता ही नहीं था about the number of prokaryotes, actual number कितना हो सकता है। उसके बाद बहुत सारे स्पीशीज को आप कल्चर ही नहीं कर सकते, they are not culturable, culture नहीं कर सकते, स्टडी नहीं कर सकते, स्टडी में इंक्लूड कैसे करोगे। नेक्स्ट, अगर बायोकेमिकल या मॉलिक्यूलर क्राइटेरिया इस्तेमाल किया जाए तो इनका अकेले का नंबर किसमें चला जाएगा, मिलियंस में, तो ये चीज़ों को कॉम्प्लेक्स कर देता, इसलिए इन्होंने इसको अवॉइड कर दिया। और पुराना तरीका से आप बैक्टीरिया का नंबर नहीं निकाल सकते थे। तो ये चारों रीजंस आप अपने कॉपी में लिख दोगे, ठीक है, then you will get the entire full marks. उसके बाद देखो, हमें ये सब चीज़ पढ़ने के बाद कुछ इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट पता चला हमारे अर्थ biodiversity के बारे में। ये जो हमने अभी डेटा पढ़ा ना उसके बेसिस पर, तो क्या कंक्लूजन हमने निकाला? हमने ये कंक्लूजन निकाला कि जो एनिमल स्पीशीज हैं उनका परसेंटेज सत्तर परसेंट से भी ज़्यादा है। अगर प्लांट स्पीशीज की बात करूं जिसमें एल्गी, फंजाई, ब्रायोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म सब है, तो अभी they account for twenty two percent of the total. जो भी एस्टिमेट निकाला गया था कि इतने मिलियन स्पीशीज हैं, उनमें से सत्तर परसेंट इसको दिया गया, बाईस प्रतिशत इसको दिया गया। और ये कहा गया कि अगर हम सिर्फ एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स में सबसे ज़्यादा कौन है? इस सत्तर प्रतिशत में सबसे ज़्यादा अकाउंट किसका होगा कंट्रीब्यूशन? इंसेक्ट्स का। तो देखो लिखा हुआ है among animals insects are the most species rich taxonomic group making more than seventy percent of the total.
ठीक है, इट मीन्स हर 10 एनिमल्स में से ऑन दिस प्लैनेट 7 क्या है बेटा, इंसेक्ट्स हैं। तो इसीलिए हम बोलते हैं insect are the largest class. भर भर के इंसेक्ट है बेटा, तभी तो एंडेंजर्ड कैटेगरी में नहीं है। क्यों कॉकरोच एक्सटिंक्ट नहीं हो रहे हैं, इतने ज़्यादा नंबर में है बेटा, बड़ा टाइम लग जाएगा। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट बात करते हैं हम। उसके बाद NCERT ने कहा था ना कि पहले हम ग्लोबल लेवल पर बात करेंगे कि कितने स्पीशीज डाइवर्सिटी है, क्या-क्या उसमें आता है, देन हम अपने इंडिया की बात करेंगे। तो अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया डिवाइडेड है बेटा 10 बायोजोग्राफिकल रीजन्स में। ठीक है, हमारे पास एरिड रीजन्स है, सेमी एरिड रीजन्स है, प्लेटू है, बड़े सारी चीज़ें हैं हमारे पास। तो अब ये नंबर चेंज हो गया हो तो नहीं पता, बट यस हम कहते हैं इंडिया 10 बायोजोग्राफिकल रीजन्स में डिवाइडेड है। इंडिया अगर तुम देखो कितना छोटा सा है पूरे वर्ल्ड में, प्लैनेट में, ठीक है, तो इसका एरिया सिर्फ 2.4% है all around the world, but इतने कम एरिया के साथ इसका कंट्रीब्यूशन देखना, ये 8.1% कंट्रीब्यूट करता है ग्लोबल biodiversity में। तो this, this is a very good thing, इतने कम परसेंटेज के साथ तुम्हारा कंट्रीब्यूशन इतना ज़्यादा है। एंड इसी वजह से हम कहते हैं कि इंडिया हमारा, you should be proud of that, India हमारा one of the richest biodiversity को बिलोंग करता है। मतलब total all around the world जितने भी कंट्रीज हैं उसमें से 12 कंट्री को, अ, एक टाइटल दिया गया है मेगा डाइवर्सिटी का, और हमारा India is one of them. तो देखो लिखा हुआ है India is one of the 12 mega diversities countries of the world, इसी वजह से। ठीक है, तो देखो अब NCERT हमारी एक डेटा फैक्ट और बताती है, उस फैक्ट को पढ़ते हैं हम। तो देखो क्या लिखा हुआ है बेटा कि हमारा जो ऑल्दो इंडिया सिर्फ 2.4% of the world's land area को कवर करता है, बट इसका जो कंट्रीब्यूशन है that is 8.1। For the same reason it is a part of 12 mega biodiversity countries. ठीक है, अब NCERT कहती है कि हमारे पास 45,000 स्पीशीज हैं प्लांट्स के इंडिया में, एंड इसका दुगना स्पीशीज एनिमल्स का मौजूद है जिसको रिकॉर्ड किया है इंडिया से। अब इसमें से how many living species are actually there waiting to be discovered and named. ठीक है, और, अ, साइंटिस्ट लोग कहते हैं कि इतना ही नहीं, अभी और भी बहुत स्पीशीज हैं जिनको डिस्कवर करना बचा है। ये भी लिखा गया है कि तुम्हें चैप्टर पढ़ना खत्म करोगे तो पता चला कि कोई नई स्पीशीज कहीं ईजाद हो गई है। अगर हम ग्लो-, रॉबर्ट मे की जो ग्लोबल एस्टिमेट 7 मिलियन वाली है उसको कंसिडर करके चलें तो 22% ऑफ द टोटल स्पीशीज को ही अभी तक रिकॉर्ड किया गया है।
अगर हम इस डेटा को इसमें फिट करें तो देखो लिखा हुआ है applying this proportion to India's diversity figure, हम ये एस्टिमेट लगा सकते हैं कि they are probably more than एक lakh plant species and more than three lakh animal species जिसको अभी डिस्कवर और डिस्क्राइब करना रहता है। क्या हम कभी भी इस डिस्कवरी को कंप्लीट कर पाएंगे? ऐसा क्यों कह रहे हैं? जब हमें पता है कि एक लाख प्लांट स्पीशीज का डिस्कवर करना रहता है, एनिमल्स की डिस्कवरी रहती है, तो फिर ये क्वेश्चन मार्क क्यों है? क्वेश्चन मार्क ये है बेटा क्योंकि हमारी biodiversity लॉस हो रही है। ठीक है, हो सकता है जब तक हम उस एनिमल स्पीशीज तक पहुंचे, उसको डिस्क्राइब करना, उसको खोजना, वो एनिमल स्पीशीज ही विलुप्त हो जाए, निकल जाए, वो क्योंकि biodiversity घट रही है ना। ठीक है, तो आगे लिखो, देखो क्या लिखा हुआ है, अगर हम इस immense trained main power, man power, taxonomist चाहिए होंगे और टाइम चाहिए होगा टू कंप्लीट द जॉब, क्योंकि एक लाख और तीन लाख कम नंबर नहीं है बेटा। इनको पढ़ने के लिए, स्टडी करने के लिए हमें स्पेशल ग्रुप ऑफ बायोलॉजिस्ट चाहिए होते हैं बेटा। हमारे और तुम्हारे बस की बात नहीं है इनको स्टडी करना, बिकॉज हर एक प्लांट स्पीशीज को पहचाना टेक्सोनॉमिस्ट कर पाते हैं, तो हमें टेक्सोनॉमिस्ट की मदद लगेगी, जैसे लीनियस जी थे। ठीक है, और इतने ज़्यादा नंबर ऑफ प्लांट स्पीशीज़ को पहचानना, डिस्कवर करना, आइडेंटिफाई करने के लिए टाइम भी लगेगा। तो ये दोनों फैक्टर थे जिसकी वजह से हम थोड़ा सोचते थे कि क्या ये कभी कंप्लीट हो पाएगा या नहीं। और दूसरा फैक्टर क्या है, सिचुएशन और भी होपलेस हो जाती है जब हम रियलाइज करते हैं कि large fraction of this these species they are facing threat of becoming extinction even before we discover them. और ये भी एक कंडीशन है बेटा, एक तो टाइम और मैन पावर तो था ही फैक्टर, तीसरा फैक्टर ये है कि स्पीशीज biodiversity, मतलब स्पीशीज घट रहे हैं, मर रहे हैं, तो पता चले कि जब तक हम उनकी डिस्कवरी करें वो एक्सटिंक्ट हो जाए, ये लिखा है। नेचर्स की जो Biology लाइब्रेरी है ना, ये जल रही है even we before catalogue the titles of all the books stocked there. जैसे बेटा एक लाइब्रेरी है, ठीक है, उस लाइब्रेरी में बहुत सारे सेक्शंस होते हैं, कॉमिक सेक्शन होता है, स्टोरी सेक्शन होता है, एक मोटिवेशन वाले बुक्स होते हैं, कहीं पोएम्स, कोट्स वगैरह वाले होते हैं, आप जाते हो ना डिफरेंट सेक्शंस है। तो उस एक सेक्शन में आपका समझ लो इकोलॉजी का एक सेक्शन बना हुआ है, उसमें बड़े सारे सेक्शन है, उसमें है कि कितने वाइल्ड लाइफ है, बहुत सारे लोग बुक लिखते हैं ना, तो एक बुक है आपके पास, उसमें पता चल रहा है कितने एनिमल्स, कितने प्लांट्स, आपके कैंपस में कितने प्लांट्स हैं। अगर बेटा उस उसमें आग लग गया लाइब्रेरी में तो वो तो बुक जल के राख हो जाएगी ना।
तो सिमिलरली अगर एक लाइब्रेरी में आग लग जाती है तो सारी बुक जल के राख हो जाती है। आपके पास स्कूल में एक वही इन्वेंट्री था, वही लाइब्रेरी था जहाँ पर बुक स्टोर होता था। सिमिलरली जो हमारे एनिमल्स हैं वो कहाँ रह रहे हैं? वो तो जंगल में ही रह रहे हैं, फॉरेस्ट में रह रहे हैं, उनका तो वही हैबिटेट है। और उस घर में ही अगर आग लग जाए बेटा तो स्पीशीज डाइवर्सिटी क्या होने लगेगी? स्पीशीज मरने लगेंगे। और जब स्पीशीज ही मरने लगोगे तो तुम काउंट किसको करोगे? यही बात लिखी हुई है इसमें, ठीक है, कि हमारी जो नेचर्स की लाइब्रेरी है वो जल रही है। एंड क्यों जल रही है उसका बहुत सारे रीजंस है जो हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। अब इंट्रोडक्शन के बाद NCERT हमारी बताती है कि biodiversity का पैटर्न क्या होता है। पैटर्न का मतलब है कि बेटा biodiversity अगर हम लैटिट्यूड वाइज देखें, जब हम हायर लैटिट्यूड की तरफ चलते हैं तो घटती है या बढ़ती है, वो हम डिस्कस करेंगे। फिर हमें डिस्कस करना है कि biodiversity का असर एरिया से कैसे इफेक्ट होता है। अगर हम एरिया बढ़ाएंगे तो biodiversity बढ़ेगी या घटेगी। तो आओ इन दोनों बातों को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं अर्थ का लैटिट्यूड का मतलब क्या होता है। बच्चों को लैटिट्यूड और ऑल्टीट्यूड ही नहीं पता होता मेरे, तो वैसे तो ज्योग्राफी में पढ़ते हो बट आपको मैं थोड़ा सा चीज़ बता देती हूँ बेटा। ऑल्टीट्यूड क्या होता है? जब आप अपने, जैसे मान लो मैं दिल्ली में रहती हूँ, मैं दिल्ली से लेह लद्दाख जाऊँ, ठीक है, और रोहतांग पास जाऊँ, काजा जाऊँ, स्पीति जाऊँ, तो वो क्या है, I am moving from low latitude to high latitude कह रही हूँ, ऑल्टीट्यूड, बताओ भाई, ठीक है। तो हम कहते हैं ना, जैसे आप, आपको पढ़ाया ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में कि हाई ऑल्टीट्यूड पे हमें प्रॉब्लम होती है, ऑल्टीट्यूड सिकनेस कहते हैं। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होने की वजह से ऑक्सीजन आपको कम मिलता है। तो वो जो हम बात करते हैं ना, वो ऑल्टीट्यूड के रिस्पेक्ट में बात करते हैं। अब जो हम बात करने वाले हैं वो हम लैटिट्यूड के रिस्पेक्ट में बात करने वाले हैं। तो आप देख सकते हो this is what <coughs> low latitude, equator zero degree. ये बचपन में आप ये अर्थ का डिफरेंट जोन्स बनाते थे। जो हिस्सा इक्वेटर के पास होता है वो ट्रॉपिक्स बोलते हैं, और ट्रॉपिक्स क्योंकि इक्वेटर के पास होता है, इक्वेटर पर भर भर के सनलाइट मिलती है, इसलिए ट्रॉपिक्स थोड़ा गर्म होता है, ठीक है। अगर टेम्परेट जोन की बात करो तो ये वार्म होता है। फिर एक पोलर जोन, फ्रिजिड जोन आता है, नॉर्थ पोल साउथ पोल दोनों की तरफ, वो थोड़ा क्या होता है, कोल्ड। अब लैटिट्यूड देखो, यहाँ पर जो डिग्री मेंशन की हुई है ना बेटा, वो लैटिट्यूड है। Equator zero degree latitude, tropics 23.5 degree और ये 66.5 डिग्री नॉर्थ, ये 23.5 डिग्री साउथ, 66.5 डिग्री साउथ, ठीक है। ये सारा का सारा सदर्न हेमिस्फीयर। ये सारी छोटी छोटी चीजें आपने ज्योग्राफी में पढ़ी थी, इसलिए जब आप ये चैप्टर पढ़ोगे ना तो आपको लगेगा थोड़ा बहुत we are talking about geography, but don't worry, आप समझ लोगे ऐसा है। तो सबसे पहले अगर हम लैटिट्यूड की बात करें तो अभी हम आप मैं आपको बताती हूँ कि अगर हम इक्वेटर टू पोल की बात करें, ठीक है, या हम बात करें low latitude to high latitude, what is happening to the biodiversity? Biodiversity घटेगी या बढ़ेगी बेटा? तो हम कहते हैं biodiversity डिक्रीजेस। Biodiversity डिक्रीजेस सिर्फ कहते नहीं है बेटा, सबूत भी है। क्या सबूत है? अब हम एक एक करके इसका एग्जाम्पल पढ़ेंगे। Examples to prove the pattern of biodiversity, pattern of biodiversity on latitudinal gradient. Gradient का मतलब क्या होता है बेटा? एक, एक तरफ ज़्यादा एक तरफ कम। तो ट्रॉपिक्स का लैटिट्यूड कम है, पोलर रीजन्स का लैटिट्यूड ज़्यादा है, उसको हम बोलते हैं लैटिट्यूडनल ग्रेडियंट। तो सबसे पहला हम एग्जाम्पल पढ़ते हैं, compare the, compare the bird species diversity. तीन कंट्री लेंगे, तीनों कंट्री में बर्ड डाइवर्सिटी को कंपेयर किया जाएगा। और वो कंट्री कौन है बेटा? एक कंट्री है कोलंबिया, एक कंट्री है न्यूयॉर्क और एक कंट्री है हमारी ग्रीनलैंड। आपको मैं प्रिसाइसली अगर बताऊं, ठीक है, तो कोलंबिया एक ऐसी कंट्री होती है बेटा जो tropic region of the earth में लाई करती है। न्यूयॉर्क तो आप सबको पता होगा, नाम सुना है, ये कहाँ पर लाई करती है? इन दी टेम्परेट रीजन, है ना। और ग्रीनलैंड बेटा पोलर रीजन्स में लाई करती है, बर्फ ही जमी रहती है यहाँ पर, that means ये polar region of the country lie करती है, है ना। अगर ट्रॉपिक में ये लाई करती है तो ट्रॉपिक इक्वेटर के पास होता है, इक्वेटर का जो लैटिट्यूड होता है जीरो डिग्री अराउंड, है ना, ऐसा नहीं कि एकदम जीरो डिग्री पर है, बट ये उसके पास होती है, मतलब लो लैटिट्यूड। एग्जैक्ट लैटिट्यूड भी आपको बताया जाएगा बेटा कोलंबिया का, टेंशन मत लो। उसके बाद Greenland, it is towards high latitude, ठीक है। तो ये सब देखने के बाद कोलंबिया में जो बर्ड की स्पीशीज डाइवर्सिटी देखी गई थी, 1400 बर्ड स्पीशीज ऑब्जर्व्ड। न्यूयॉर्क में 105 बर्ड स्पीशीज एंड ग्रीनलैंड में 56 बर्ड स्पीशीज। तो हुआ क्या, जैसे जैसे आप लो से हाई लैटिट्यूड की तरफ जाते जा रहे हो, बर्ड स्पीशीज घट रही है। या आप ये कह सकते हो मैक्सिमम डाइवर्सिटी बर्ड की कहाँ है? Maximum diversity is in tropic. Moderate diversity कहाँ है बेटा? मॉडरेट डाइवर्सिटी मिलती है आपको टेम्परेट में। और मिनिमम डाइवर्सिटी आपको कहाँ पर मिलती है? पोलर रीजन्स में, मिनिमम। ये सबूत के साथ बताया जा रहा है, ऐसे नहीं बताया जा रहा है। तो Colombia has the richest bird species diversity इन तीनों में, उसके बाद न्यूयॉर्क, और सबसे कम किसके पास, पास है बेटा? ग्रीनलैंड। ठीक है, तो यहाँ से हमें कंक्लूड करना चाहिए कि ट्रॉपिक सबसे ज़्यादा biodiversity रिच होता है, अ, ये ठीक ठाक टाइप और ये सबसे कम। सिर्फ यही एग्जाम्पल नहीं लिया गया बेटा, इन्होंने पूछा इंडिया की स्पीशीज डाइवर्सिटी बताना with respect to the bird. तो इंडिया का भी आप देखो नीचे का ये जो साउथ सदर्न वाला हिस्सा है, ये ट्रॉपिक ऑफ कौन सा, कैप्रिकॉन या कैंसर, याद करो, ठीक है, मैप, फिजिकल मैप ले जाते थे ना ज्योग्राफी क्लास में, तो देखो ट्रॉपिक वाली लाइन के नीचे फॉल करता है, तो वो पूरा हिस्सा ट्रॉपिक है। गोवा, केरल, ये तुम्हारा बैंगलोर वाला साइड, ये तुम्हारा इधर वाला साइड, ये सारा ट्रॉपिकल है, तभी तो वहाँ सीजनल वेरिएशन नहीं होता है, तभी तो एक ही टाइप का सीजन होता है, तभी तो गर्मी रहती है वहाँ पर। ट्रॉपिक्स हॉट दिखाया था ना। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल हम पढ़ेंगे इंडिया के रिस्पेक्ट में कि India has, India being tropic, पूरा हिस्सा ट्रॉपिक में नहीं होता बट हाँ ट्रॉपिक होता है ये काफ़ी, ठीक है, हैज 1200 बर्ड स्पीशीज डाइवर्सिटी। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ बेटा, नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या दिया है, इक्वेडर एक जगह होती है बेटा ट्रॉपिक्स में, इक्वेटर के पास, ठीक है, वहाँ का एक फॉरेस्ट है, उस फॉरेस्ट को कंपेयर किया गया यूएस के एक फॉरेस्ट से। यूएस टेम्परेट में है, इक्वेडर ट्रॉपिक में है, तो आप खुद सोचो किधर के फॉरेस्ट की डाइवर्सिटी ज्यादा होगी, इक्वेडर की, क्योंकि अभी हमने देखा ट्रॉपिक्स biodiversity रिच होते हैं। तो लिखते हैं forest in Ecuador, forest in Ecuador has 10 times more vascular plants as compared to forest, as compared to forest of same area. ऐसा नहीं कि एरिया भी बड़ा छोटा है, सेम एरिया का फॉरेस्ट में कंपैरिजन किया गया था, ठीक है, यूएस। और नेक्स्ट एग्जाम्पल है बेटा ट्रॉपिकल अमेज़न रेन फॉरेस्ट। ये जो ट्रॉपिकल अमेज़न रेन फॉरेस्ट है बेटा, this has richest biodiversity, ठीक है, that has richest biodiversity. तो why do we say that it has a richest biodiversity? इसका प्रूफ दिया गया है कि यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स के नंबर सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड किए गए हैं, ठीक है। और इसको लंग्स ऑफ द प्लैनेट भी कहते हैं बेटा, because 20% ऑफ द ऑक्सीजन कंट्रीब्यूशन जो हमारे एयर एटमॉस्फेयर में है ये यहाँ के प्लांट से आता है, इसलिए इनको फेफड़ा मतलब लंग्स ऑफ द प्लैनेट कहा जाता है। कितने इंपॉर्टेंट है बेटा ये, यहीं पर एक बार आग लग गई थी कुछ टाइम पर पहले, आपने सुना होगा, ठीक है। यहाँ पर देखो कितने प्लांट के स्पीशीज है, ये देखो। तो ये सारे डिफरेंट टेक्सोनॉमिक ग्रुप है, टेक्सा लिखा हुआ है और यहाँ पर नंबर ऑफ स्पीशीज जो टेक्सा में प्रेजेंट है। ये टेबल NCERT में नहीं है, NCERT में ये जो, अ, टेक-, टेक्स्ट के फॉर्म में दिया हुआ है, बट मैं आपको एज अ टेबल पढ़ा देती हूँ बिकॉज टेबल याद करना बच्चों के लिए थोड़ा ईजी हो जाता है। आपको बेटा जो भी फॉर्म प्रेफरेबल लगे, आपको ऐसे लिखना हो अपने बोर्ड्स में ऐसे लिख सकते हो, टेक्स्ट में लिखना हो आप ऐसे लिख सकते हो, आप बस सही लिखना, सही नंबर लेने के लिए। तो देखो लिखा हुआ है प्लांट स्पीशीज कितने होते हैं, more than 40,000 plant species are present. Mammals कितने हैं, 427। बर्ड्स कितने होते हैं बेटा, बर्ड्स होते हैं 1300, reptiles 378, amphibians 427, fishes 3000 and invertebrates more than 1,25,000। और ये भी साथ में मेंशन किया जाता है और भी इंसेक्ट्स हैं स्पीशीज जो डिस्कवर होने रहते हैं, ठीक है। अब मैं इसको NCERT की आपकी रीडिंग लगा देती हूँ, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, अगर हम डाइवर्सिटी मेजर करें प्लांट्स और एनिमल्स की तो वो हर जगह सेम नहीं है, और हमने देखा भी ट्रॉपिक्स में ज़्यादा है प्लांट एनिमल का species diversity as compare to the polar areas, ठीक है। बल्कि ये एक प्रकार का अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन शो करते हैं। बहुत सारे ग्रुप एनिमल्स के और प्लांट्स के there are interesting patterns in diversity, the most well known being the latitudinal gradient in the diversity. जो वेरिएशन आ रहा है वो किस बेसिस पर हमने डिस्कस किया, लैटिट्यूड के बेसिस पर। तो इन जनरल जो स्पीशीज की डाइवर्सिटी है वो घटती है as we move away from the equator towards the pole. Equator से पोल चलते हैं, घट जाती है। बहुत कम एक्सेप्शन हैं ऐसे, ठीक है। अगर हम देखें ट्रॉपिक्स, तो ट्रॉपिक्स का लैटिट्यूडनल रेंज क्या होता है, 23.5 डिग्री नॉर्थ टू 23.5 डिग्री साउथ। ये देखो कहाँ गया हमारा अर्थ, 23.5 डिग्री नॉर्थ टू 23.5 डिग्री साउथ, ये हमारा ट्रॉपिक्स हो गया। इसके बाद NCERT ने क्या कहा है, अगर यहाँ पर हम बात करें तो लिखा हुआ है कि ट्रॉपिक्स में मोर स्पीशीज होते हैं as compare to the temperate और पोलर एरियाज। इसको इन्होंने प्रूव भी किया है। कैसे? ये देखो, कोलंबिया जो कि इक्वेटर के पास होती है, यहाँ पर 1400 स्पीशीज बर्ड्स के दिखाई देते हैं, जबकि न्यूयॉर्क जो 41 डिग्री नॉर्थ लोकेटेड है वहां पर 105 स्पीशीज हैं, और ग्रीनलैंड जो 71 डिग्री नॉर्थ लोकेटेड है उसके पास सिर्फ 56 स्पीशीज हैं। ठीक है, तो ये देखो NCERT ने क्या बताया कि जैसे जैसे तुमने लैटिट्यूड बढ़ाया है ना, तुम 0 डिग्री से 71 डिग्री नॉर्थ ग्रीनलैंड के पास पहुंचे तो स्पीशीज की डाइवर्सिटी घट गई। उसके बाद इंडिया के पास 1200 स्पीशीज डाइवर्सिटी है, क्योंकि इंडिया का ज्यादातर लैंड एरिया ट्रॉपिकल लैटिट्यूड में लाई करता है। एक फॉरेस्ट है बेटा ट्रॉपिकल रीजन में, कहां पर? इक्वेडर। इक्वेडर के पास 10 गुना ज्यादा वैस्कुलर प्लांट के स्पीशीज हैं as compare to the forest of equal area in a temperate region like USA. आपको सारा कुछ लिखवाया है नोट्स में। उसके बाद अगर मैं ट्रॉपिकल अमेजोनियन रेन फॉरेस्ट की बात करूं, कहाँ पे होता है बेटा ये? साउथ अमेरिका में। इसके पास ग्रेटेस्ट biodiversity है हमारे अर्थ में, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज मौजूद हैं। इसी डेटा को मैंने टेबल के फॉर्म में लिखवाया है। तो ये हमने डिस्कस कर लिया एग्जाम्पल्स के साथ कि why we say that tropics have richest biodiversity. फिर NCERT कहती है ये सब बताने के बाद कि भैया ट्रॉपिक्स के पास ऐसा क्या है, what is so special about tropics, इतना खास चीज उसके पास क्या है कि इतना ज्यादा biodiversity रिच है। इसको भी एक्सप्लेन किया है इन्होंने बहुत सारे हाइपोथेसिस को लेकर के। एक एक हाइपोथेसिस हम ध्यान से पढ़ते चलेंगे। तो इन्होंने क्या लिखा हुआ है, देखो सेम क्वेश्चन, ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है आपसे कि what is so special about tropics that might account for their greater biological diversity. इसका आंसर शुरू होता है यहाँ से। जितने भी इकोलॉजिस्ट हैं और जो इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट हैं उन्होंने बहुत सारे हाइपोथेसिस दिए कि अच्छा ये चीजें हैं जिसकी वजह से ट्रॉपिक ज्यादा रिच है। उन्हीं हाइपोथेसिस को हमें डिस्कस करना है। सबसे पहला है जो स्पेसिएशन होती है that is generally a function of time. सबसे पहली बात तो आपको पता होना चाहिए बेटा, स्पेशिएशन का मतलब formation of species, formation of species. और जो नई स्पीशीज बनती है बेटा वो एक दो साल में नहीं बनता, it takes बहुत सारा टाइम धीरे धीरे एवोल्यूशन होती है ना। एवोल्यूशन ऐसा नहीं कि आज से कल दूसरा स्पीशीज आ जाएगा, हम जो इवॉल्व हुए हैं बेटा उसमें कितना सारा टाइम लगा है, ठीक है। और जो नई स्पीशीज इवॉल्व होती है, बनती है, उस प्रोसेस को हम स्पेसिएशन कहते हैं। स्पेशिएशन होने के लिए टाइम लगता है, इसलिए कहा गया है कि स्पेसिएशन फंक्शन है टाइम का। ज़्यादा टाइम मिलेगा, अनडिस्टर्ब टाइम मिलेगा, ठीक है, तो स्पीशीज बन करके तैयार हो जाएगी। अगर जिस दौरान स्पीशीज बन रहे हैं उस टाइम पर कुछ डिस्टर्बेंस आ गई तो स्पीशीज का बनना रुक जाता है, ठीक है। अब देखो इन्होंने क्या लिखा हुआ है, temperate regions are subjected to frequent glaciations in the past. जो ट्रॉपिक लैटिट्यूड्स होते हैं they have remained relatively undisturbed for millions of years and thus had a long evolutionary time for the species diversification. समझ में आया अंग्रेजी? नहीं तो आओ ध्यान से सुनो। इनका कहने का मतलब है कि जो टेम्परेट जोन होता है, जो कि किधर के तरफ है बेटा, पोलर रीजन्स के तरफ, यहाँ पर बार बार ये वाइट कलर से क्या दिखा रही हूँ बेटा, ग्लेशियर फॉर्मेशन दिखा रही हूँ, ठीक है, क्या दिखा रही हूँ, ग्लेशियर फॉर्मेशन। यहाँ पर बार बार फ्रीक्वेंट ग्लेशिएशंस होती रहती हैं। ग्लेशिएशंस का मतलब क्या होता है बेटा, ग्लेशिएशंस का मतलब है फॉर्मेशन ऑफ ग्लेशियर। अब बेटा ग्लेशियर कोई अच्छी चीज थोड़ी है बन जाना विथ रिस्पेक्ट टू स्पेसिएशन, क्योंकि स्पेशिएशन के लिए एक फेवरेबल एनवायरनमेंट चाहिए स्पीशीज के बनने के लिए। अब वहां पर अगर ग्लेशियर बर्फ जम गया है, वहां पे स्पीशीज बन रही होगी, उसका तो सत्यानाश हो गया, वो तो खराब हो गई। तो क्योंकि बार बार ग्लेशियर बनता है फिर पिघलता है, फिर बनता है फिर पिघलता है, एक नए स्पीशीज को बनने के लिए वो अनडिस्टर्ब टाइम जोन नहीं मिल रहा, इसके वजह से टेम्परेट की तरफ इतने नए स्पीशीज बन ही नहीं रहे हैं। That is why temperate की तरफ स्पीशीज डाइवर्सिटी इतनी ज़्यादा है ही नहीं। वहीं अगर ट्रॉपिक्स की बात करूं, ग्लेशियर ग्लेशियर बनना इतना कॉमन है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर भर भर के सनलाइट मिलती है, क्योंकि इक्वेटर सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ सनलाइट रिसीव करता है। ट्रॉपिक्स क्योंकि इक्वेटर के पास है, इसको भी सनलाइट ज़्यादा रिसीव हो रही है, तो यहाँ पर ग्लेशिएशंस हो नहीं रही। स्पीशीज को बनने के लिए एक मिनान टाइम मिल रहा है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, that is why यहाँ पर स्पीशीज नए बन रहे हैं, और क्योंकि नए स्पीशीज बन रहे हैं यहाँ की डाइवर्सिटी ज़्यादा आती है as compare to the temperate. सबसे पहला रीज़न ये है, तो हम इसको अपने आंसर में लिखेंगे। क्या है सबसे पहला रीज़न? सबसे पहला रीज़न ये है, tropics, tropical regions are not subjected to frequent glaciations.
unlike temperate zones, क्योंकि टेम्परेट जोन्स में होती है frequent glaciation, unlike temperate regions, unlike temperate regions. Therefore, therefore tropics have enough evolutionary time, evolutionary time for species diversification, या आप स्पेशिएशन भी लिख सकते हो, रटना नहीं है बेटा, समझ के अपनी भाषा में लिख सकते हो। उसके बाद दूसरा रीजन NCERT कहती है, आओ देखो क्या NCERT ने कहा कि जो ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट होता है बेटा, वो टेम्परेट के अगर कंपेयर करोगे तो ये कम सीजनल होता है, सीजनल वेरिएशन नहीं होता। अब गोवा चले जाओ बेटा, वहां पर ऐसा थोड़ी है कि सर्दी आती है गर्मी आती है। केरल चले जाओ, एक नॉर्मल टेम्परेचर रहता है, ठीक है। मुंबई चले जाओ, वहां पर नहीं विंटर पड़ता, विंटर सीजन आता ही नहीं है उनको, तो 15-16 डिग्री पे ही ठंड लगने लगती है। अभी न्यूज़ में आया था ना, मीम्स भी बहुत ज़्यादा बन रहे थे, बिकॉज उन वहाँ पर लगभग लगभग सेम टेम्परेचर ही रहता है, इतना सीजन नहीं वेरिएशन होता जैसे हम दिल्ली वालों को या हमारे आसपास के रीजन वालों को महसूस होता है। सीजनल नहीं है, सीजन की वजह से नहीं है, वेदर जो वहाँ का होता है मोर और लेस कांस्टेंट होता है और आप प्रिडिक्ट कर सकते हो वेदर। और ऐसे कांस्टेंट एनवायरनमेंट से क्या होगा, स्पीशीज को बनने का अच्छा खासा टाइम मिलेगा क्योंकि चेंजेस होंगे नहीं फ्रिक्वेंटली। तो कांस्टेंट एनवायरनमेंट क्या प्रमोट करता है, बेटर निश स्पेशलाइजेशन, और अगर बेटर निश स्पेशलाइजेशन होगा ग्रेटर स्पीशीज डाइवर्सिटी होगी, ठीक है। तो लिखते हैं tropical regions, tropical regions, tropical regions, थोड़ा बड़ा बड़ा लिखती हूँ ना मैं, थोड़ा छोटा छोटा लिखने लगती हूँ। हाँ, tropical regions are less seasonal, ठीक है, कांस्टेंट एंड प्रिडिक्टेबल वेदर। ये कांस्टेंट एनवायरनमेंट क्या करते हैं, these constant environmental condition, environmental condition promote better niche specialization, और फिर इससे क्या होता है बेटा, then this promote better या हायर स्पीशीज डाइवर्सिटी। और तीसरा रीजन आपको बताऊं क्या लिखा हुआ है, क्योंकि ट्रॉपिक्स इक्वेटर के पास है, it receives enormous amount of sunlight. Tropics receive good amount of sunlight, और जहां पर ज़्यादा अमाउंट ऑफ सनलाइट होगा, आपने वहां कल ही पढ़ा होगा बेटा, ज़्यादा amount of sunlight is accountable for higher productivity of plants या एनिमल्स की भी हायर प्रोडक्टिविटी, ठीक है। एंड हायर प्रोडक्टिविटी कहीं ना कहीं लिंक होती है हायर स्पीशीज डाइवर्सिटी से। ये हमने कंप्लीट किया हमारा biodiversity किस हिसाब से चेंज होता है जैसे जैसे तुम लैटिट्यूड बदलते हो। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे दूसरा pattern, that is species area relationship. इसके बारे में किसने बताया था? एक जर्मन नेचुरलिस्ट थे और एक ज्योग्राफर थे बेटा, ठीक है। ये फील्ड में जाकर के स्टडी करते थे, इनका नाम था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। इन्होंने देखा जैसे जैसे तुम एरिया बढ़ाओगे, शुरुआती टाइम पर तो स्पीशीज बढ़ेगा, स्पीशीज बढ़ना हम कहते हैं स्पीशीज रिचनेस, खूब different different variety of species मिलेगा, बट एक टाइम के बाद वो वैरायटी रुक जाती है। तो अगर मैं प्लॉट करके आपको ग्राफ दिखाऊं, this is the graph you will get. यहां पर हम लिखते हैं वाई एक्सिस पर स्पीशीज रिचनेस, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एस से। यहां पर हम लिखते हैं एरिया, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ए से। तो इन्होंने कहा एज आप एरिया बढ़ाते चले जाओगे species richness will increase but only up to a certain limit, उसके बाद वो कांस्टेंट हो जाता है। इन्होंने बोला स्पीशीज एरिया का जो आपको ग्राफ मिलेगा, कर्व मिलेगा, उसको हम रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बोलते हैं। बेटा आपको लग रहा हो या नहीं लग रहा हो, बट आपको याद रखना है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, बिकॉज इन्होंने ऐसा कहा हुआ है। इसकी इक्वेशन कैसे लिखते हो आप? इसकी इक्वेशन हम लिखते हैं S is equals to C A, pronounce करते हैं इसको Z, ठीक है, Z प्रोनाउंस करते हैं, बट हमें बचपन से तो Z प्रोनाउंस करना ही सिखाया गया, तो आप Z भी बोल सकते हो। अगर मैं इस इक्वेशन को लॉग के फॉर्म में कन्वर्ट कर दूं तो क्या इक्वेशन आएगा बेटा? इक्वेशन आएगा इसका log S is equals to log C plus Z log A। क्या ये y is equals to mx plus c जैसा नहीं है? Y is equals to M X plus C. और ये तुम्हें कैसी इक्वेशन देती है बेटा? Straight line. तो अगर तुम लॉग के फॉर्म में कन्वर्ट कर दोगे you will get a straight line. तो आपसे जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछा जाए, स्ट्रेट लाइन के रिस्पेक्ट में आप ये वाली इक्वेशन लिखोगे, लॉग के फॉर्म में पूछा जाए, सॉरी लॉग के फॉर्म में पूछा जाए तो ये वाली इक्वेशन लिखोगे, हाइपरबोला कर्व के फॉर्म में पूछा जाए तो ये लिखोगे। अब इसमें से एस सी ए जी क्या है तो आप देख लो। एस क्या है बेटा यहाँ पर, एस इज स्पीशीज रिचनेस, ठीक है। जेड क्या है, slope of the line. A क्या है, area. Slope of the line को रिग्रेशन कॉफिशिएंट भी बोलते हैं हम, ठीक है। और वाई क्या है बेटा, it is the constant, Y intercept. आपको इतना ग्राफ रिलेटेड क्वेश्चन नहीं याद रखना है। अच्छा, बच्चों के मन में डाउट आ रहा होगा कि आखिर ऐसा क्यों होता है कि एक टाइम के बाद एरिया बढ़ाते जाओ तो स्पीशीज रिचनेस मिलती नहीं है। बहुत सारे बच्चों को स्कूल के लेवल पर इकोलॉजी वाला एक्सपेरिमेंट कराते होंगे, क्योंकि कुछ बच्चों से मैंने पूछा है ऐसे ही वर्चुअली, तो बच्चों ने कहा है कि मैम यस मैम हमने किया हुआ है, ठीक है। कुछ पाठशाला वाले बच्चे भी कह रहे थे कि yes they have done this, कुछ आप चैट में भी बच्चे बता रहे थे, बताना आप लोग ने एक्सपेरिमेंट किया या कि नहीं। कुछ जगह पर कराते हैं, जब मैं स्कूल में थी तो हमारे स्कूल पे तो नहीं कराया गया था, हमारे कॉलेज पर कराया गया था। तो एक ऐसा लोहे टाइप का एक ऐसा बना रहता है, ठीक है, ऐसे चौकोर सा, चार साइड्स होते हैं उसके, सेम सेम साइड मेजरमेंट में सेम होता है। इसमें बंधे होते हैं बेटा धागे, साइज बराबर होता है, जहाँ इतने सेंटीमीटर पे बंधा है तो ये भी इतने सेंटीमीटर पे बनेगा। इनको कहते हैं क्वाड्रेंट्स। क्या कहते हैं बेटा? क्वाड्रेंट्स, ठीक है। इस प्रकार से धागे बने होते हैं। अब आपके क्लास में पचास बच्चे हैं तो पचास को चार टीम में डिवाइड, पांच टीम में डिवाइड कर देते हैं, पांच ग्रुप बना दिया, हर ग्रुप में दस स्टूडेंट्स हैं, और पांच ग्रुप को एक एक ग्रुप को एक एक ये पकड़ा दिया और आपको बोलते हैं जाओ फील्ड में जाओ। तो तुम भी बड़े मज़े में अपने गार्डन में जाते होगे, स्पोर्ट्स वाले फील्ड में जाते होगे, एक्सपेरिमेंट करते होगे। क्या करते हैं, देख करके नहीं फेंकना होता, ये ले जाते हैं, रैंडमली फेंकते हैं। और फेंकने के बाद मान लो तुम्हारा ये एक गार्डन है, प्ले फुटबॉल ग्राउंड है, ठीक है, घास कितनी है नहीं पता, इमेजिन करो कि हम गए अपने गार्डन में इसको फेंक दिया। फेंकने के बाद आपने देखा कुछ घास फूस यहाँ आ जाएंगे, कुछ छोटे छोटे घास फूस अलग वैरायटी के यहाँ आ जाएंगे, कुछ घास फूस आपने देखा अलग टाइप के यहाँ आ गए। एक घास की वैरायटी ए मिली, दूसरे घास की वैरायटी यहाँ मिली, तीसरे घास की वैरायटी यहाँ मिली, ठीक है। तो आपने देखा अरे यार अब तो बहुत हो गया, यहाँ पर तो तीन ही मिल रहे हैं प्लांट के स्पीशीज, अब दूसरी जगह चलते हैं। पाँच दस कदम तुम आगे गए, फिर से इसको फेंका और फिर देखा वहाँ पर तुम्हें कोई अलग वैरायटी मिल रहा है। तो जैसे जैसे तुम एरिया शुरुआत में बढ़ाते जाओगे ना, तुमको उस गार्डन में देखने को मिलेगा कि हाँ जहाँ जहाँ तुम एरिया में चले जा रहे हो, कदम बढ़ाते चले जा रहे हो, एरिया बढ़ाते चले जा रहे हो, तुम्हें अलग प्रकार का स्पीशीज मिल रहा है। बट कब तक बेटा, कब तक?
तुम एक टाइम ऐसा आएगा कि तुम्हें बार बार वही स्पीशीज मिलेगा जो तुम पहले ऑलरेडी अपने स्टडी में इंक्लूड कर चुके हो। तो एक टाइम के बाद तो वैरायटी मिलना कम हो जाएगी ना। जैसे मैं बोलूँ बेटा कि तुम अपने खेत में जा रहे हो, ठीक है, खेत तो बहुत एक नॉर्मल चीज़ हो गई। जैसे मैं आपको बोलूँ बार बार तुम्हें वही आलू टमाटर प्याज मिल रहे हैं, तो डाइवर्सिटी तो नहीं मिल रही ना, तुम्हें नंबर नहीं काउंट करना है, तुम्हें वैरायटी निकालनी है। तो एक टाइम के बाद वैरायटी नहीं मिलती है, इसलिए हम बोलते हैं कि वो सैचुरेशन वाले लेवल पर पहुंच जाती है, ठीक है। इसके बाद हमारे जो इकोलॉजिस्ट हैं उन्होंने कहा है कि जो Z का वैल्यू है, ठीक है, वो किस रेंज में लाई करता है बेटा, जो वैल्यू ऑफ Z है that is that lies in the range of point one से पॉइंट टू। और ये जो वैल्यू है बेटा it is irrespective, तुम किसी भी टेक्सोनॉमिक ग्रुप की स्टडी करो, चाहे तुम बर्ड के लिए वैल्यू देखो, चाहे तुम मोलस्क के लिए वैल्यू देखो, चाहे तुम रेप्टाइल के लिए वैल्यू देखो, ये वैल्यू पॉइंट वन से पॉइंट टू ही आएगी। और दूसरा चीज़ NCERT कहती है तुम किसी भी कंट्री में देखो, तुम ब्रिटेन में देख लो, तुम यूके में देख लो, कहीं पे भी देखो, ये वैल्यू देखी गई है एक्सपेरिमेंटली, नहीं बदलती, चाहे तुम टेक्सोनॉमिक ग्रुप बदल दो, चाहे तुम कंट्री बदल लो। तो देखो लिखा हुआ है इकोलॉजिस्ट हैव डिस्कवर्ड that जो Z का वैल्यू है वो पॉइंट वन से पॉइंट टू के बीच में लाई करता है, regardless of the taxonomic group जिसकी तुम स्टडी कर रहे हो या किस जगह स्टडी कर रहे हो, ना इससे फर्क पड़ता है ना इससे फर्क पड़ता है। एग्जाम्पल के तौर पर लिया गया है कि ब्रिटेन में देखो प्लांट का स्टडी किया तो भी वैल्यू पॉइंट वन से पॉइंट टू ही आई, ठीक है। कैलिफोर्निया में बर्ड्स का स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप देखा गया तो भी वैल्यू पॉइंट वन से पॉइंट टू ही आई। और न्यूयॉर्क में मोलस्क का देखा गया तो भी वैल्यू पॉइंट वन से पॉइंट टू ही आई। तो क्या कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा, ठीक है। जो स्लोप होता है regression line are amazingly similar, मतलब उसी रेंज में लाई करता है, ठीक है। तो यही बोला गया है कि वैल्यू चेंज नहीं होती। बट अगर तुम बहुत बड़े लार्ज कॉन्टिनेंट का देख रहे हो तो बहुत बड़े लार्ज कॉन्टिनेंट का जब देखोगे तब जो तुम्हारा स्लोप है वो बहुत स्टीप हो जाएगा, और स्टीप होने की वजह से ये जो Z की वैल्यू होती है बेटा वो बढ़ करके कितनी पहुंच जाएगी, देखो लिखा हुआ है, अब इसका जो रेंज है वो पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट वन टू हो जाएगा। बट ये वैल्यू सिर्फ तभी होगा फॉर लार्ज कॉन्टिनेंट, क्योंकि एरिया बढ़ जाएगा तो कंपैरेटिवली तुम्हारा जो कॉन्टिनेंट, जो स्लोप ऑफ द लाइन है उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, ठीक है।
स्टीप का मतलब ज़्यादा खड़ी चढ़ाई, कहते हैं ना चढ़ाई बहुत स्टीप है, मतलब एकदम खड़ी चढ़ाई है, ठीक है। तो देखो स्लोप भी और स्टीप हो गया, जितना ज़्यादा स्टीप होता चला जाएगा बेटा उतनी ज़्यादा जो जेड की वैल्यू है वो इंक्रीज होती जाएगी, ठीक है। तो एग्जाम्पल क्या है, इन्होंने एग्जाम्पल भी लिया हुआ है, हम कहाँ तक पढ़ चुके थे, हाँ। But if you analyse the species area relationships among very large areas like entire continent, आप देखोगे कि ये जो स्लोप ऑफ द लाइन है ये ज़्यादा स्टीपर है, ठीक है। दैट मीन्स जो z की वैल्यू है वो 0.6 से 1.2 के बीच में होती है, 1.2 टू बी प्रिसाइज, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल फ्रूगीवोरस बर्ड्स मतलब फ्रूट ईटिंग बर्ड्स हैं, ठीक है, और मैमल्स का z की वैल्यू देखी गई थी in the tropical forest of different continents, तब स्लोप 1.15 आया था, ठीक है। तो स्टीपर स्लोप का मतलब क्या है, आप मेजर कर रहे हो in a very large continent which is directly related to the species diversity of that area. तो अगर आपसे पूछा जाए जेड की सिग्निफिकेंस बताओ सिंपल सादी भाषा में, तो आप यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पॉइंट सारा का सारा एक्सप्लेन कर दोगे, लिख दोगे। तो इस तरीके से हमने देख लिया biodiversity का पैटर्न कैसे बदलता है। नेक्स्ट हम चलते हैं और बात करते हैं कि ये जो हम बात कर रहे हैं कि स्पीशीज डाइवर्सिटी आखिरकार ये इकोसिस्टम के लिए इतनी इंपॉर्टेंट कैसे है और क्यों है। सबसे पहले देखो क्या लिखा हुआ है, जो नंबर है स्पीशीज का इन अ कम्युनिटी, क्या वो रियली मैटर करती है to the functioning of the ecosystem? तो आंसर वुड बी येस। क्यों? क्योंकि अगर हमारा biodiversity रिच होगा तो इकोसिस्टम उतना ही स्टेबल होगा, ठीक है, उतना ही ज्यादा प्रोडक्टिविटी आएगी, higher the species higher will be the productivity, उतना ही रेजिलियंस। रेजिलियंस का मतलब होता है रिकवरी करने की पावर। जंगल में आग लग जाती है बेटा, क्या वो कभी उस एरिया को अपने आप को रिकवर नहीं कर पाते? कर लेते, नेचर की पावर है। अब वो डिपेंड करता है किसकी कितनी अच्छी पावर है, उसको हम रेजिलियंस कहते हैं। ऑल्टरनेटिव पाथवे, ज़्यादा स्पीशीज होंगे आपके पास ज़्यादा पाथवे होगा रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर एक जंगल में सिर्फ डियर और टाइगर ही है बेटा, तो टाइगर को तो डियर ही मिल रहा है ना ऑप्शन खाने के लिए। अगर किसी कारण की वजह से उस जगह से पूरा का पूरा डियर ही एलिमिनेट हो जाए तो टाइगर तो भूख के मारे मर जाएगा, क्योंकि टाइगर के पास डियर ही था, कोई ऑल्टरनेटिव पाथवे नहीं था। तो अगर ज़्यादा स्पीशीज डाइवर्सिटी होगी उस एरिया में, ज़्यादा प्रकार के स्पीशीज होंगे, तो टाइगर के पास खाने के कितने सारे ऑप्शंस होंगे ना, कितने सारे ऑल्टरनेटिव पाथवे होंगे। कोई बात नहीं, आज डियर नहीं तो आज कुछ और खाऊंगा, पेट भरूंगा। नेक्स्ट आता है तुम्हारा हेल्थ ऑफ द इकोसिस्टम, कि जितना ज़्यादा डाइवर्सिटी रिच होगा उतना हेल्दी हमारा इकोसिस्टम होगा। अब इसमें से NCERT ने इस स्टेबिलिटी को और इस हेल्थ ऑफ द इकोसिस्टम को डिटेल में समझाया है। तो एक एक करके हम पढ़ते हैं stability and health of the ecosystem. तो अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं NCERT कहती है क्वेश्चन के फॉर्म में NCERT है कि एक्चुअली में स्टेबिलिटी का मतलब क्या होता है एक बायोलॉजिकल कम्युनिटी के लिए। हम कब कहते हैं कम्युनिटी एक इकोसिस्टम हमारा स्टेबल है, इसको कहने के लिए तीन क्राइटेरिया मिलनी चाहिए बेटा, और वो तीन क्राइटेरिया है। सबसे पहला, एक स्टेबल कम्युनिटी को बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं शो करना चाहिए with respect to the productivity from year to year. क्या मतलब है? जैसे आपके पास बेटा दो लैंड है, एक लैंड ए है और एक लैंड बी है, दो जगह है, दो फील्ड है, <coughs> दोनों की एरिया सेम है। ये जो ए वाली जगह है, मान लो इसके पास 300 स्पीशीज डाइवर्सिटी है, है ना, और इसके पास बेटा 50 स्पीशीज है, ठीक है। तो क्या ऑब्जर्व किया गया है, क्या ऑब्जर्व किया गया है बेटा, यहाँ पर इन्होंने जून 2019 में प्रोडक्टिविटी को मेजर किया। प्रोडक्टिविटी क्या होता है, कितना बायोमास बना थ्रू फोटोसिंथेसिस। तो 2019 में इन्होंने देखा 100 ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर बन गया एनुअल प्रोडक्टिविटी। फिर इन्होंने सेम जून 2020 में मेजर किया तो आई 110 ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर। फिर इन्होंने मेजर किया 2021 में तो इनको मिली 100 ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर। फिर इन्होंने किया 2022 में, इनको मिला 120 ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर, ठीक है। अब 2023 में करते तो देखो क्या आता है। अब सेम दूसरे जगह का जब किया 2019 में जब किया तो प्रोडक्टिविटी आई 50 ग्राम, 2020 में जब किया तो प्रोडक्टिविटी आई 100 ग्राम, 21 में जब किया तो प्रोडक्टिविटी आई 150 ग्राम, 22 में किया तो 75 ग्राम। तो what is happening, किसका हम बोलेंगे प्रोडक्टिविटी स्टेबल है? यहाँ पर इस वाली जगह पर, इस वाले एरिया में productivity not varying, not varying year to year, हर बार हर साल प्रोडक्टिविटी वेरी नहीं कर रही ईयर टू ईयर, यहाँ पर मच वेरिएशन मिल रहा है। तो एक साइंटिस्ट है, उन्होंने बोला आखिरकार क्या वजह है कि यहाँ पर प्रोडक्टिविटी इतनी ईयर टू ईयर वेरी नहीं कर रही है और यहाँ पर वेरी कर रही है। इसका सीधा लिंक जुड़ा हुआ है with respect to the species diversity, क्योंकि यहाँ पर स्पीशीज का नंबर ज़्यादा था तो ये ऑब्जर्व किया गया प्रोडक्टिविटी में ज़्यादा वेरिएशन नहीं आया। यहाँ पर क्योंकि स्पीशीज डाइवर्सिटी कम थी तो देखा गया प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा वेरी कर रही है, और ऐसे वाले इकोसिस्टम को अच्छा इकोसिस्टम, स्टेबल इकोसिस्टम नहीं माना जाता है जिसकी प्रोडक्टिविटी इतनी ज़्यादा वेरी करे, 50 से 100 हो जाए, 100 से 150 हो जाए, फिर 75 हो जाए, नहीं, ये वाला अच्छा नहीं माना जाता। जैसे आपके स्कूल में जब मार्क्स कांस्टेंट आए तो मम्मी पापा खुश होते हैं। किसी यूनिट टेस्ट में आप ला रहे हो दस में से दस, किसी में ला रहे हो दस में से दो, उनको अच्छा नहीं लगेगा, उनको लगेगा या तो इसका मूड है, ये तो पढ़ता ही नहीं, तो सीरियस नहीं है। अगर द-, हर बार दस में से दस, दस में से दस, दस में से दस आ जाए, नौ, नौ आ जाए, साढ़े नौ आ जाए, साढ़े आठ आ जाए, आठ आ जाए, उनके लिए चलेगा, लेकिन दस में से दो नहीं चलेगा। जैसे वहां पर नहीं चलता, वहां पर अच्छा वेरि-, इतना वेरिएशन अच्छा नहीं माना जाता, कम्युनिटी इकोसिस्टम के साथ भी इतना वेरिएशन अच्छा नहीं माना जाता। कांस्टेंट रखो वे-, प्रो-, अपनी प्रोडक्टिविटी, वो उनके लिए अच्छी मानी जाती है। दूसरा वजह यह है बेटा कि इट शुड बी रेजिस्टेंट, कि ऐसा नहीं कि कोई भी आए तो मर जाए या निकल जाए और दूसरों को रहने के लिए जगह दे, नहीं। जो एलियन स्पीशीज बाहर से आते हैं, जो इन्वेसिव स्पीशीज बाहर से आते हैं, इनका उस पर असर नहीं होना चाहिए, ठीक है। रेजिस्टेंस शो कर सकते हैं, या मान लो अगर ये खराब हो गए किसी कारणवश, कोई जंगल में आग लग गए, फ्लड आ गया, कुछ भी आ गया, तो इनकी रेजिलियंस पावर होनी चाहिए, रिकवरी पावर अच्छी होनी चाहिए, तब हम एक इकोसिस्टम को, कम्युनिटी को स्टेबल कहते हैं। तीसरा रीजन तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया कि it should be resistant to the invasion by alien species, या आप कह सकते हो एग्जॉटिक स्पीशीज, या आप कह सकते हो इन्वेसिव स्पीशीज, ठीक है। नेक्स्ट हम चलेंगे, ये तो हम स्टेबिलिटी की बात की। फिर एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था डेविड टिलमैन। डेविड टिलमैन जी क्या करते थे, ये फील्ड में जा जा करके चेक करते थे कि प्रोडक्टिविटी कैसे वेरी कर रही है, ठीक है। और देखो इन्होंने क्या बोला, लॉन्ग टर्म इकोसिस्टम एक्सपेरिमेंट किए यूजिंग आउटडोर प्लॉट्स, मतलब बाहर खेतों पे फील्ड पर जाकर के एक्सपेरिमेंट करते थे। और इन्होंने ये कंफर्म किया कि ये जो एट्रीब्यूट्स हैं they are linked to the species richness. कौन से एट्रीब्यूट्स, जो पिछले तीन हमने पढ़े ना स्टेबल कम्युनिटी वाले, ये एट्रीब्यूट्स अगर होंगे किसी इकोसिस्टम में तो हमने देखा वहां पर स्पीशीज रिचनेस ज्यादा होगी। जहां पर स्पीशीज रिचनेस ज्यादा होगी, देखो इन्होंने क्या बोला, जिस एरिया में ज्यादा स्पीशीज होगा वहां पर year to year variation with respect to the total biomass, जिसको हम क्या कहते हैं प्रोडक्टिविटी, वो कम होगा। और ये हमने देखा भी ना बेटा, ये देखो ये एक्सपेरिमेंट जो मैंने आपको हाइपोथेटिकली बताया उसमें यही तो देखा कि जहां स्पीशीज रिचनेस ज्यादा था वहां ईयर टू ईयर बायोमास का फॉर्मेशन, प्रोडक्टिविटी इतनी वेरी नहीं कर रही थी। और ये एक्सपेरिमेंट डेविड टिलमैन जी ने करके बताया था। वो यही करते थे, हर फील्ड में जाते थे, प्रोडक्टिविटी देखते थे, जिसकी वेरी नहीं करती थी तो ये कंक्लूड करते थे इसलिए नहीं कर रही है क्योंकि वहां पर ज़्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज है, रिचनेस ज़्यादा है वहां पर। उसके बाद इन्होंने ये बोला कि जो इंक्रीज डाइवर्सिटी होती है वो ज़्यादा प्रोडक्टिविटी को कंट्रीब्यूट करती है। प्लस अब हमें ये क्लियर हो गया है कि जो स्पीशीज डाइवर्सिटी है वो इंपॉर्टेंट है प्रोडक्टिविटी के लिए, स्टेबिलिटी के लिए and for resilience also. Stability factor discuss कर लिया। Next we are going to discuss ecosystem health वाला फैक्टर।
NCERT पढ़ोगे तो लिखा हुआ है बेटा कि जो biodiversity है ये सिर्फ इकोसिस्टम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होती है बेटा, ये हमारे ह्यूमन रेस के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तुम्हें क्या लगता है बेटा कि तुम अकेले इस प्लानट अर्थ पर सर्वाइव कर सकते हो? आप सोचो कि आप अकेले रहो इस प्लानट पर, इज इट पॉसिबल? नहीं रह सकते बेटा। क्यों नहीं रह सकते? क्योंकि आपको ऑक्सीजन कहाँ से मिल रहा है? प्लांट से मिल रहा है। और अगर प्लांट नहीं रहेंगे तो आप कैसे रह लोगे? प्लांट इतना सर्वाइव कैसे पर, कर पा रहा है? पॉलिनेशन नहीं होगा, सीड डिस्पर्सल नहीं होगा, ठीक है, तो नया प्लांट नहीं आएगा। इसीलिए आपने एक मूवी देखी होगी, आप तो बहुत छोटे होगे जब वो मूवी आई है, बट शायद आपने बाद में कभी देखी होगी, माय नेम इज़ खान। उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट एक लाइन कही है शाहरुख खान ने, while he was having conversation with Kajol. तो क्योंकि उस टाइम पर वो फ़ोन पर बात कर रही थी, they were walking around park में, तो उस, उसने उससे कहा कि तुम फ़ोन क्यों यूज़ कर रही है। मतलब एग्जैक्ट डायलॉग तो नहीं पता, मैं तुम्हें मुद्दा बताती हूँ क्या है। तो क्योंकि इससे ऐसे रेडिएशंस निकलते हैं और ऐसा कहा गया है स्टडीज़ में, कुछ साइंटिस्ट लोगों ने कहा है, इकोलॉजिस्ट लोगों ने कहा है कि इसकी जो रेडिएशंस निकलती है, वैसे तो हमें ही पता है कितनी हार्मफुल होती हैं, हमारे लिए भी अच्छी नहीं होती जो हम सर के ले, नीचे लग करके सोते हैं, बट एनीवेज इससे हनी बीज को नुकसान पहुंचेगा कुछ टाइम पर, हनी बीज मर जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे इस दुनिया से, और अगर हनी बीज ख़त्म हो गए तो हम भी मर जाएंगे। तो हनी बीज के ख़त्म होने से हमारा क्या लेना देना है, हमारा क्या रिश्ता है कि हम खत्म हो जाएंगे? दैट मीन्स हम रिलेटेड है ना, we are dependent on each other. And you know why? Because honey bees, they are said to be a major pollinators. अगर वो पॉलिनेटर्स नहीं करेंगे, पॉलिनेशन नहीं करेंगे, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फ्रूट नहीं बनेगा, सीड नहीं बनेगा, सीड नहीं बनेगा, प्लांट धीरे धीरे खत्म होने लगेंगे और हम भी बेटा फिर निकल जाएंगे इस दुनिया से। तो देखो स्पीशीज का डाइवर्सिटी होना दुनिया में कितना ज़रूरी है, क्योंकि सब एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। इसीलिए NCERT ने ये बात कही है। फिर इन्होंने इसको एक्सप्लेन भी किया है, क्योंकि अगर ज़्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज़ होंगे तो ज़्यादा नंबर ऑफ निश होगा, और ज़्यादा नंबर ऑफ निश होने की वजह से ज़्यादा इंटरैक्शन होगा और ज़्यादा इंटर रिलेशनशिप होगा। अब इकोसिस्टम हेल्थ को एक्सप्लेन करने के लिए देखो क्या लिखा हुआ है, जो इफेक्ट है कि अगर biodiversity घटती चली जाएगी, स्पीशीज रिड्यूस होते चले जाएंगे, इसको एक्सप्लेन करने के लिए पॉल एलरिक जी का एग्जाम्पल लिया गया है, क्योंकि इन्होंने एक हाइपोथेसिस जिसका नाम रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस है, इस हाइपोथेसिस का एग्जाम्पल लेकर के हेल्थ ऑफ द इकोसिस्टम को एक्सप्लेन किया था। रिवेट का मतलब होता है नट बोल्ट, पॉपर का मतलब होता है निकालना। बट इस हाइपोथेसिस को निकालने से पहले मैं आपको NCERT एक्सप्लेन करना चाहूंगी, बिकॉज उससे भी हम कुछ कुछ आइडिया लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है पढ़ना।
तो देखो NCERT क्या कहती है। NCERT कहती है हमारी, although we may not understand completely कि किस प्रकार से स्पीशीज रिचनेस हमारे वेलबींग या इकोसिस्टम के वेलबींग को कंट्रीब्यूट करती है, we know enough to realise कि जो रिच biodiversity है is not only essential for ecosystem health but also for the survival of the human race on this planet earth. इसका एग्जाम्पल भी हमने समझा ना। एट अ टाइम जब हम लूज कर रहे हैं स्पीशीज को at an alarming pace, one might ask does it really matter to us अगर एक दो स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो जाए? सही बात है ना, इतने लाखों स्पीशीज हैं, इतने मिलियन स्पीशीज हैं, उसमें से इक्का दुक्का अगर खत्म भी हो जाए बेटा, आपके रोजमर्रा जिंदगी पर क्या असर पड़ेगा? कुछ पड़ेगा नहीं। नहीं पड़ता तो हमें इसलिए इतना फर्क भी नहीं पड़ता। सेम NCERT ने भी सवाल पूछा है। फिर इन्होंने एक और चीज बोली, अगर वेस्टर्न घाट के वेस्टर्न घाट क्या कम फंक्शनल हो जाएगा अगर उसका एक ट्री फ्रॉग स्पीशीज इस दुनिया से खत्म हो जाए हमेशा के लिए? क्या लेस फंक्शनल हो जाएगा एक खत्म हो जाए तो? नहीं। फिर एक और पूछा गया कि how is our quality of life affected अगर 2000 चींटियों की बजाय सिर्फ 15,000 चींटियां ही रह जाएं अर्थ पे, क्या फर्क पड़ेगा? चींटियां तो आए दिन मर, मर जाती है हमारे पैरों से। इसका कोई डायरेक्ट आंसर नहीं है, इन क्वेश्चंस का कोई डायरेक्ट आंसर नहीं है, इसका इनडायरेक्ट आंसर एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। देखें जरा, तो देखो क्या लिखा हुआ है, there are no direct answers to such naive question. Naive मतलब अजीब क्वेश्चन है, इनके, इनका हमारे पास सीधा जवाब नहीं है, टेढ़ा जवाब है। टेढ़ा जवाब पता है क्या है? <laughs> हम एक एनालॉगी, एनालॉगी मतलब किसी से रिलेट करके, कंपेयर करके उनका आंसर निकालने की कोशिश करते हैं। और वो एनालॉगी क्या है बेटा? रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस, जो कि बताई गई थी स्टैनफोर्ड इकोलॉजिस्ट जिनका नाम है पॉल एलरिक। इन्होंने क्या किया था बेटा, अभी मैं ये तुम्हें रीड भी कराऊंगी बट पहले उससे मेरी बात सुनो। इन्होंने क्या किया था बेटा, एक एयरप्लेन को, एक एयरप्लेन को मतलब एक इकोसिस्टम को कंपेयर किया एक एरोप्लेन से। जिस प्रकार से इकोसिस्टम में बहुत सारे स्पीशीज हैं, ठीक है, इकोसिस्टम किसका बना हुआ है? बहुत सारे स्पीशीज का। सिमिलरली हमारा एयरप्लेन बना हुआ है बहुत सारे नट बोल्ट्स का, क्योंकि जो पार्ट्स हैं बेटा उनको बिखेर दो तो एयरप्लेन नहीं बनेगा ना। उन सारे पार्ट्स को नट बोल्ट से टाइट किया गया, सारे पार्ट्स को ज्वाइन किया गया है, तब तुम्हारा एयरप्लेन तैयार है। सो सिमिलरली जिस प्रकार से स्पीशीज मिलते हैं इकोसिस्टम बनता है, तो रिवर्स जितने भी पार्ट्स हैं जब ज्वाइंट होते हैं तो एयरप्लेन बनता है।
अब अगर बेटा तुम इक्का दुक्का रिवेट्स को निकाल दो, तुम हर बार ट्रैवल कर रहे हो, तुम्हारे अंदर अलग ही चूल्हे, हर बार तुम एक नट बोल्ट खोल दे रहे हो और अपने पॉकेट में भर ले रहे हो, तो एक नट बोल्ट खोलने से एयरप्लेन के फंक्शनिंग पर क्या फ़र्क पड़ जाएगा। सिमिलरली एक चींटी निकल जाए, एक हाथी चला जाए, एक ट्री फ्रॉग स्पीशीज चला जाए, उससे कोई खासा फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट तुम्हारा हर बार उसी प्लेन से ट्रैवल कर रहे हो और हर बार तुम एक एक करके उसका नट बोल्ट निकालते चले जा रहे हो, ढीला करते चले जा रहे हो, तो क्या होगा, एक टाइम तो ऐसा आएगा ना कि तुम्हारी एयरप्लेन वीक पड़ जाएगी, पार्ट्स निकलने लगेंगे, बिखरने लगेगी। सिमिलरली जब तुम स्पीशीज़ बहुत ज़्यादा लॉस होता चला जाएगा तो एक ऐसा टाइम आएगा कि इकोसिस्टम तुम्हारी अनहेल्दी वीक हो जाएगी, ठीक है। दूसरा, तुम कौन सा रिवेट कहाँ से निकाल रहे हो उसका भी सीधा असर एयरप्लेन के फंक्शनिंग पे दिखेगा। अगर तुम सीट्स का नट बोल्ट ढीला कर रहे हो, तुम जहाँ सामान रखते हो वहाँ का नट बोल्ट ढीला कर रहे हो, इससे इतना ज़्यादा डायरेक्ट इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। बट जो नट बोल्ट विंग्स पर लगे हुए हैं, अगर तुम उनको ढीला करते हो तो उसका सीधा असर एयरप्लेन पे दिखेगा, है ना, क्योंकि वो नट बोल्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि विंग्स पर लगे और विंग्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है। सिमिलरली कौन सा स्पीशीज इकोसिस्टम से रिमूव हो रहा है वो भी डिसाइड करेगा कि इम्पैक्ट कितना खतरनाक हो सकता है। ऐसे स्पीशीज को हम की स्टोन स्पीशीज कहते हैं जिनका नंबर भले कम हो इकोसिस्टम में, बट उनका इम्पैक्ट इकोसिस्टम में बहुत ज़्यादा होता है। जैसे जो नट बोल्ट्स विंग्स पर होंगे उनका नंबर इतना ज़्यादा नहीं है क्योंकि विंग्स का एरिया ही कितना है। अगर तुम नट बोल्ट अंदर कितने ज़्यादा नंबर होंगे नट बोल्ट्स के, क्योंकि बहुत सारी कुर्सी हैं, सीट्स है, चेयर्स है, सामान रखने की जगह है, तो अंदर नट बोल्ट्स का नंबर ज़्यादा है as compare to the nut bolts rivets present on the wing, but impact किसका ज़्यादा है, विंग्स वाले का, ठीक है। तो देखो इन्होंने लिखा हुआ है कि एयरप्लेन में, जिसको हमने किससे कंपेयर किया है, इकोसिस्टम से, सारे के सारे पार्ट्स जुड़े होते हैं using thousands of rivets. Rivets को हमने क्या माना, स्पीशीज। हर एक पैसेंजर जो ट्रैवल करे उस प्लेन से, पॉपिंग, पॉपिंग मतलब निकालना, रिवेट को निकालना शुरू करे और अपने घर ले जाए, ठीक है। तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, शुरुआत टाइम पर तो फ्लाइट की सेफ्टी इतनी इफेक्ट नहीं होगी। सिमिलरली अगर स्पीशीज एक्सटिंक्ट होता चला जाएगा इनिशियली तो इकोसिस्टम पर इतना खासा फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। But as more as more rivets को रिमूव करोगे तो उससे क्या होगा, प्लेन डेंजरसली वीक हो जाएगी over a period of time. Similarly ज्यादा ज्यादा स्पीशीज एलिमिनेट होता चला जाएगा तो एक टाइम पर इकोसिस्टम को फर्क पड़ेगा। फर्दर मोर, कौन सा रिवेट तुम निकाल रहे हो ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे अगर रिवेट्स तुम विंग से निकालोगे तो ऑब्वियसली ज्यादा सीरियस थ्रेट पहुंचेगा फ्लाइट की सेफ्टी को than the loss of few rivets on the seats और विंडोज इनसाइड the plane. Similarly अगर तुम की स्पीशीज को निकालते हो जो इकोसिस्टम के मेजर फंक्शन को ड्राइव करती है तो सीधा का सीधा इकोसिस्टम पर फर्क पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल बेटा, एक जंगल है और जंगल में बहुत सारे फॉरेस्ट हैं, बहुत बहुत सारे पेड़ हैं, ठीक है, सौ पेड़ है फॉर एग्जाम्पल, है ना, हंड्रेड ट्रीज आर देयर, और इस जगह पर आसपास ट्राइबल पीपल रह रहे हैं। तो आपको पता है ना, ट्राइबल पीपल अपना सारा जो, अ, खाना पीना रहना वो फॉरेस्ट के, अ, प्रोडक्ट से इस्तेमाल करते हैं। इन सौ पेड़ में बेटा एक ही पेड़ है जो फ्रूट प्रोड्यूस कर रही है। दैट मीन्स ये ट्राइबल पीपल इस पर डिपेंडेंट है। उस इकोसिस्टम में, उस जंगल में जितनी भी बर्ड्स होंगी वो भी फ्रूट खाती हैं तो इसी पेड़ पर डिपेंडेंट। और भी पेड़ है बट वो किस पर डिपेंडेंट है, इस पर। मतलब उस इकोसिस्टम में इस पेड़ ने बहुत सारे फंक्शन को कंट्रोल कर रखा है। दैट मीन्स ये पेड़ वहां पर क्या है, की स्टोन स्पीशीज है या की स्पीशीज कह रहे हो, जिसका नंबर देखो भले एक है, इसका नंबर भले कम है, बट इसका इम्पैक्ट देखो कितना ज्यादा है। अगर ये खत्म हो गया, ये लोग के भी खाने के लाले पड़ जाएंगे बेटा, इनको कुछ मिलेगा नहीं, because there is no other plant जो फ्रूट प्रोड्यूस करता है, और जो फ्रूट ईटिंग बर्ड्स हैं उनके लिए भी भारी नुकसान हो जाएगा। तो इनके एलिमिनेट करते ही वो भी शायद मरने लग जाएं। तो इकोसिस्टम में की स्टोन स्पीशीज का बहुत इम्पैक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम चलेंगे बेटा और बात करेंगे लॉस ऑफ biodiversity की। हमारी NCERT कहती है कि भले स्पेशिएशन के थ्रू कोई नए स्पीशीज ऐड ना किए जा रहे हों, बट स्पीशीज लॉस तो कंटिन्यूअस चल ही रहा है और एट अलार्मिंग रेट पर चल रहा है। नए स्पीशीज ऐड तो नहीं हो रहे, निकलते जरूर जा रहे हैं, ठीक है। तो जो बायोलॉजिकल वेल्थ है हमारे प्लानट का वो तेजी से घट रहा है। अगर कोई स्पीशीज कंप्लीट डिसअपियर हो जाए, उसका कोई स्पीशीज जीवित ना रह जाए, हम उसको बोलते हैं स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो चुका है। और इस एक्सटिंक्शन के तीन वजह होती है। देखो क्या लिखा हुआ है, कंप्लीट डिसअपियरेंस और extinction of species result in the complete loss of genetic information. कोई एक स्पीशीज हमेशा हमेशा के लिए चला गया है बेटा, उसके साथ उसका जीन भी चला गया है, उसके साथ उसका जेनेटिक इंफॉर्मेशन भी चला गया है। एक्सटिंक्ट होने की तीन वजह हो सकती है बेटा, थ्री टाइप्स हैं एक्सटिंक्शन के।
पहला आप देख सकते हो क्या है, नेचुरल एक्सटिंक्शन। नेचुरल एक्सटिंक्शन वो एक्सटिंक्शन है जो अकर होती है एट नेचुरल रेट। अब बेटा जो दुनिया में आया है वो दुनिया से जाएगा ही, हमेशा हमेशा के लिए तो रहेगा नहीं ना। अब जैसे जैसे टाइम आते चला जाएगा, क्योंकि इन्वायरमेंट बदलता है, जो चेंजिंग इन्वायरमेंट में रह गया वो चलता चला जाएगा, जो चेंजिंग इन्वायरमेंट में अडेप्ट नहीं कर गया वो मर जाएगा बेटा, नेचर का दस्तूर है ये, ठीक है, this is a law of nature. Next आता है मास एक्सटिंक्शन। मास में क्या होता है, एकाएक जब सारे के सारे स्पीशीज खत्म हो जाए, सब हर स्पीशीज खत्म हो जाए, क्योंकि हो सकता है कोई एस्टेरॉयड आकर के टकरा जाए, मीटरॉयड आकर के टकरा जाए, तो अर्थ पे टकराएगा तो बेटा सभी मर जाएँगे। तो ऐसा पाँच एपिसोड हो चुका है अर्थ पर कि जब मास में स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो चुके हैं और कहते हैं कि हमारी वजह से सिक्स मास एक्सटिंक्शन होने वाला है जिसमें हम सब मर जाएँगे बेटा। अब वो एक्सटिंक्शन कब आता है, God knows. It is the dying off और एक्सटर्मिनेशन, मतलब elimination of large number of species due to catastrophe, ठीक है। During the long period तीन billion year ago since the origin and diversification of life on earth there have been five episodes of mass extinction. Dinosaur वगैरह ऐसे तो चले गए बेटा, होते तो सोचो क्या होता, जुरासिक पार्क तो देखी है सबने। Next comes the third type of extinction जिसके लिए हम रिस्पॉन्सिबल हैं, नाम है एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन। जहां पे भी वर्ड आ जाना समझ जाना हम हैं इसके पीछे, ठीक है। It is caused by directly और इन, चाहे हम इंटेंशनली करते हो ना करते हो बेटा, हम हैं इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल, ह्यूमन एक्टिविटी, क्योंकि ह्यूमन की जो नीड है ना वो कभी खत्म नहीं होती, और जो नीड ग्रीड में बदल जाए तो आपको पता ही है क्या होने वाला है। क्योंकि जैसे जनसंख्या बढ़ रही है, क्योंकि आपको पता है ना पॉपुलेशन वाले चैप्टर में पढ़ाया था कि now we are the richest, अब उन बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए आपको बेटा रहने के सेटलमेंट करना पड़ेगा, घर बनाना पड़ेगा, पेड़ों को काटोगे आप, फिर ऑफिसेस बनाना पड़ता है, फिर पेड़ों को काटोगे। हम प्रोडक्ट्स को एक्सप्लॉइट करते हैं, आपने पुष्पा देखी है ना, क्या करते हैं, रेडवुड ट्री को काट रहे हो, चंदन, चंदन के पेड़ को काट रहे होते हैं हम, क्योंकि दे आर सो एक्सपेंसिव, ठीक है। हमें बस पता चलना चाहिए, हम वहाँ पहुंच जाते हैं एक्सप्लॉइट करने के लिए। हम नेचर को इस कदर एक्सप्लॉइट करते हैं कि बेटा उसको खत्म ही करके छोड़ते हैं। तो we are the one which is responsible for anthropogenic extinction. और क्या क्या एक्टिविटीज हम शो करते हैं, उनके घर को डिस्टर्ब डिस्ट्रक्ट कर देते हैं, हैबिटेट खत्म हो जाएगा, वाइल्ड लाइफ खत्म होने लगेगा, ओवर एक्सप्लॉयटेशन करते हैं, हंटिंग, कुछ लोगों को शिकार का शौक होता है, डोडो बेचारी इसी वजह से तो मर गई बेटा। और पॉल्यूशन, आप किसी पॉल्यूटेड इन्वायरमेंट में रहना पसंद करोगे?
आप नहीं पसंद करोगे ना अगर आपको पोल्यूटेड एयर मिले, जो दिल्ली वाले खाते रहते हैं, ठीक है, बट आप नहीं पसंद करोगे ना बेटा पोल्यूटेड एयर लेना, पोल्यूटेड वाटर पीना। तो एक ऑर्गेनिज्म कैसे रहना पसंद करेगा पोल्यूशन में? अगर सॉइल को हम पोल्यूट करते हैं तो वहाँ पे रहने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मर जाएंगे, है ना। पानी को पोल्यूट करेंगे, मछलियाँ मर जाएंगी, और मरने से क्या हो रहा है, स्पीशीज लॉस हो रही है, ठीक है। अब कुछ कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं जो हमारी वजह से एक्सटिंक्शन हुआ है। जैसे ट्रॉपिकल पैसिफिक आइलैंड को हमने कॉलोनाइज किया। कॉलोनाइज मतलब हमने हम बसना लगे, हम बसने लगे। बसने के लिए बेटा हम फॉरेस्ट को काटते हैं, अपना घर बनाते हैं। और फॉरेस्ट को काटोगे तो फॉरेस्ट पर कौन रहता है बेटा? पेड़। पेड़ के ऊपर किसका घर होता है? चिड़ियों का घर होता है। तुमने पेड़ काटा तो चिड़ियों का घोंसला तो खत्म हो गया ना। अब उसमें से कुछ बर्ड्स दोबारा घर बना लेती हैं, कुछ नहीं बना पाती तो घर बनाने के ही तलाश में एक टाइम पे वो मर जाती हैं, बिकॉज घर बनाना इतना ईजी नहीं होता ना। तो colonization of tropical Pacific island by humans have resulted in extinction of more than 2000 species of native birds. IUCN ने 2004 में रेड लिस्ट जारी किया था, लिस्ट बनाई थी। रेड लिस्ट का मतलब होता है बेटा कौन कौन से स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। लिस्ट में बहुत सारी कैटेगरीज होती है। कैटेगरीज ये होती है कि कितने स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, कितने स्पीशीज को खतरा है एक्सटिंक्ट होने का, कौन एंडेंजर्ड है, कौन क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, कौन वनरेबल है, ठीक है। और उस लिस्ट में जो उन्होंने बताई छापी थी उसमें 784 स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो चुके हैं इन द लास्ट 500 इयर्स, और उस 784 स्पीशीज में 338 वर्टिब्रेट्स हैं, 359 इनवर्टिब्रेट्स हैं and 87 belong to the plants. इसके बाद ये डेटा है बेटा, आपको डेटा याद करना पड़ेगा, this is there in the NCERT। इसमें से कुछ रीसेंट एक्सटिंक्शंस हैं, जैसे मॉरिशस की एक बर्ड थी डोडो, वो खत्म हो गई, ठीक है। क्वागा अफ्रीका का था बेटा, ठीक है। थाइलासिन ऑस्ट्रेलिया का जानवर था, स्टीलर सी काउ रशिया का, और तीन सब स्पीशीज थे टाइगर के, बाली, जावा एंड कैस्पियन। आप ये देखो, ये तीन है, Balinese, Java and Caspian tiger. ये डोडो है बेटा, ये स्टीलर सी काउ है, एक थाइलासिन है, ठीक है, और एक हमारा जो लोमड़ी जैसा दिख रहा है बेटा तो क्वागा, ठीक है। तो ये पांच स्पीशीज आपने देखे नहीं होंगे, तो मैंने देखने के लिए देखो ये डोडो ऐसे दिखती है, तो आप पिक्चर वाइज रिलेट कर सकते हो, आपके दिमाग में छप जाती हैं। तो ये पांच बेटा रीसेंट एक्सटिंक्शंस हैं जो रिपोर्ट किए गए हैं।
और सम ग्रुप्स लाइक एम्फीबियंस को कहते हैं सबसे ज़्यादा वनरेबल है। वनरेबल मतलब सबसे ज़्यादा खतरा है इनको एक्सटिंक्ट होने का। प्रेजेंटली बेटा 15,500 स्पीशीज वर्ल्ड वाइड हैं जिन जो are they are facing threat of extinction. इन 15,500 स्पीशीज में 12% सारे के सारे बर्ड स्पीशीज का नंबर है, 23% सारे के सारे मैमल स्पीशीज हैं, 31% सारे के सारे जिम्नोस्पर्म हैं और 32% सारे के सारे एम्फीबियंस हैं। तो इन सारे नंबर्स में से आप देख सकते हो एम्फीबियंस का नंबर सबसे ज़्यादा है which is facing threat of extinction. Next, अगर एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन होगा तो उसकी वजह से we are approaching towards sixth mass extinction. एक नेचुरल एक्सटिंक्शन नेचुरल रेट पर चलता है, बट हम जिस प्रकार से एक्टिविटीज जो कर रहे हैं उससे 100 से 1000 टाइम तेजी से स्पीशीज लॉस हो रहा है, ठीक है। इसीलिए कहते हैं आगे आने वाले कुछ सौ साल में या कुछ से ज़्यादा सालों में हम सब मर जाएंगे बेटा। कहते हैं ना फिर से कलयुग खत्म, सतयुग शुरू होगा। अब ऐसी कहानी है बेटा, आप देखो कितनी सच होती है आगे जा करके, क्योंकि आपने अपने मम्मी पापा से पूछना, 2012 में दुनिया ही ख़त्म होने वाली थी, ऐसा प्रिडिक्ट किया गया था, बहुत सारे न्यूज़ चैनल में दिखाया गया था कि 2012 के बाद कैलेंडर नहीं बना है, बाय दिसंबर को कुछ, कुछ ना कुछ ऐसा प्रलय आएगा एंड सब मर जाएंगे। तो वी वर ऑल वेटिंग कि कुछ होगा, बट कुछ नहीं हुआ। आप देखो ग्यारह, दस साल निकल भी गए हैं, सब कुछ ठीक ठाक है, ठीक है। अपने मम्मी पापा से पूछना, बहुत ज़्यादा स्टोरी कुक हुई थी। एंड येस, देखो आगे क्या होता है, बिकॉज, uh, कह रहे हैं कि सिक्स मास एक्सटिंक्शन आएगा because of the anthropogenic extinction. और हो ही रहा है बेटा, कुछ ना कुछ स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो ही रहे हैं। मास में कब आता है, will have to wait. Next, अगर लॉस होता रहा तो क्या होगा? पहले हमने पढ़ा था कि अगर biodiversity होती है तो प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होती है। अब biodiversity घट रही है, प्रोडक्टिविटी घटेगी। हमने कहा था biodiversity ज़्यादा हो तो प्रोडक्टिविटी में इतना वेरिएशन नहीं आता, लेकिन अब biodiversity घट रही है तो प्रोडक्टिविटी में एनुअल टू एनुअल वेरिएशन आएगा, ठीक है। तो उन सारी चीज़ों का ऑपोजिट हो जाएगा। तो result of loss of biodiversity क्या होगा? डिक्लाइन इन प्लांट प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी। दूसरा, reduce resistant to environmental perturbance like drought. हमने पढ़ा था ना कि ज़्यादा डाइवर्सिटी होता है, ज़्यादा, अ, ताकत होती है, रेजिलियंस पावर होती है, रेजिस्टेंस शो करते हैं। अब नहीं होगा, रिड्यूस रेजिस्टेंट होगी और इंक्रीज्ड वेरिएबिलिटी होगी इकोसिस्टम प्रोसेसेस की, जैसे प्रोडक्टिविटी। तो ये आप लिख दोगे, ठीक है। नेक्स्ट हम चलेंगे और हम बात करेंगे what are the different causes of biodiversity loss.
ओके, सो चार रीजंस NCERT ने दिए हुए हैं बेटा, फोर रीजंस या आप कह सकते हो फोर कॉज है biodiversity के, ठीक है। एक कॉज है बेटा habitat loss and fragmentation, habitat loss and fragmentation, and इसको कहते हैं बेटा, इसी की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा लॉस होती है biodiversity की, क्योंकि अगर बेटा घर ही, हैबिटेट क्या होता है, physical address of an organism, अगर घर ही निकल जाएगा तो उसमें रहने वाले स्पीशीज कैसे सेफ रहेंगे। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो आज से कुछ चौदह परसेंट एरिया ऑक्यूपाई करता था एक टाइम पर, आज हमने उसको इतना एक्सप्लॉइट, इतना काटा है उसके जंगल को, अ, अपने पर्पस के लिए कि सिर्फ छः परसेंट रह गया है। साउथ अमेरिका का जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है जिसमें रिचेस्ट biodiversity है, हम कैटल्स को ग्रेस करवाने के लिए, एक पैच क्रिएट कराने के लिए पेड़ को काटते हैं। सोयाबीन को कल्टीवेट करने के लिए पेड़ को काट रहे हो, तो पेड़ कट रहा है, स्पीशीज लॉस हो रहा है। पेड़ का कटना मतलब हैबिटेट को डिस्ट्रक्ट करना, तो ये सारे से सारे क्या होगा बेटा, स्पीशीज का लॉस होगा। नेक्स्ट कम्स द रीजन जिसमें हम बात करेंगे ओवर एक्सप्लॉयटेशन की। पैसेंजर पिजन वगैरह बेटा ओवर एक्सप्लॉयटेशन की वजह से निकल गई थी। एक्सप्लॉइट करो ठीक है, बट हम क्या करते हैं, we start over exploiting the natural resources, तो फिर एक टाइम के बाद तो वो खत्म होनी ही है। फिर तीसरा आता है बेटा, the third one is, uh, alien species invasion. Alien species आते हैं और हमारे यहाँ के नेटिव स्पीशीज को ही क्या करते हैं, एलिमिनेट। और चौथा वजह, वजह है बेटा को एक्सटिंक्शन। जो जो ऑर्गेनिज्म को इवॉल्व कर सकते हैं, पर्टिकुलरली म्यूचुअलिज्म वाले, अगर एक स्पीशीज मरेगा तो बाकी के भी स्पीशीज जो उससे एसोसिएटेड है वो मर जाते हैं। चार वजहों से हमारी biodiversity घट रही है, तो इन चार वजहों को क्या NCERT लिखती है बेटा, एविल क्वार्टेट। क्वार्टेट वर्ड क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि फोर रीजंस आर देयर, और एविल क्यों, क्योंकि इन रीजन की वजह से biodiversity लॉस हो रहा है, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट कौन होता है, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन। अब मैं आपको NCERT की मदद लेती हूँ और आपको ये चारा, चारों पार्ट रिवाइज करती हूँ। तो देखो सबसे पहले क्या है, आ, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है जो एक्सेलरेटेड रेट है स्पीशीज एक्सटिंक्शन का world wide, it is largely due to human activities. चार मेजर कॉजेज है, इनको एविल क्वार्टेट बोलते हैं, ठीक है। सबसे पहला सॉरी यार थोड़ा जुकाम है जैसा कि आपको पता है। हाँ, this is the most important cause जिसकी वजह से एनिमल्स और प्लांट स्पीशीज एक्सटिंक्ट होते हैं। इसमें से सबसे ड्रामेटिक एग्जाम्पल है हैबिटेट लॉस का, जो कि आता है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। जस्ट मैंने आपको यही बताया, यही आपको अपने हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन में आंसर बनाना है समझने के बाद, ठीक है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो एक टाइम पर अर्थ का 14% ऑफ द एरिया ऑक्यूपाई करता था, अब वो रिड्यूस होकर के सिर्फ 6% है, इतना लॉस हो गया है। Then they are being destroyed fast. By the time अगर हम ये चैप्टर खत्म करेंगे तो NCERT कहती है हजार मोर हेक्टेयर्स रेन फॉरेस्ट का खत्म हो चुका होगा, ठीक है। हम अपनी सेल्फिशनेस की वजह से उसको काट चुके होंगे। जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट है बेटा, ये इतना बड़ा है कि इसको हम क्या कहते हैं, लंग्स ऑफ द प्लैनेट। यहाँ पर मिलियंस ऑफ स्पीशीज रहते हैं, बट इनको कट किया जा रहा है, फॉरेस्ट को क्लियर किया जा रहा है सोयाबीन को कल्टीवेट करने के लिए, और फॉरेस्ट से ग्रास लैंड, क्योंकि ग्रास बनाएगा तभी तो जिनके गाय बकरी और भैंस है वो चर पाएँगे, तो ग्रासलैंड में कन्वर्ट किया जा रहा है फॉर ग्रेजिंग बीफ कैटल। उसके बाद बिसाइड्स द टोटल लॉस, जो डिग्रेडेशन होता है मेनी हैबिटेट्स का बाय पोल्यूशन, जैसे मैंने अभी आपको बताया, मान लो बेटा यहाँ पर सॉइल है, सॉइल में प्लांट्स है, है ना, और तुमने क्या किया बेटा, यहाँ पर डीडीटी को स्प्रे कर दिया। डीडीटी क्या है बेटा, ये एक पेस्टिसाइड है, मतलब केमिकल है, और ये अच्छा नहीं होता बेटा, ठीक है, तुम्हारे पेस्ट को मार देगा, बट इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट दिखाई देता है इकोसिस्टम पर, क्योंकि ये डिग्रेड ही नहीं हो सकता। जैसे प्लास्टिक नहीं हो सकते ना, ये भी नहीं डिग्रेड हो सकता, इसीलिए हम इसको बोलते हैं it is a biodegradable pollutant. And you know what, DDT nature ने नहीं दिया है, हमने बनाया था। हम हर तरीके से कोशिश करते हैं नेचर को हार्म पहुंचाना, चाहे इंटेंशनली हो चाहे अनइंटेंशनली हो। डीडीटी बनाया हमने पेस्ट मारने के लिए था, बट डीडीटी जैसे ही सॉइल में इंट्रोड्यूस होता है बेटा, चलो पेस्ट तो मार देता है, बट वो केमिकल है तो सॉइल की फर्टिलिटी उड़ा देगा, that means soil pollution cause करेगा। प्लस अगर डीडीटी जो केमिकल है आसपास में बह करके वाटर बॉडी में पहुंच गया तो यहाँ पर भी वो पोल्यूशन कॉज कर सकता है। और शायद वैसे तो स्कूल में नहीं पढ़ाया गया होगा बिकॉज एनवायरमेंटल इशू अब चैप्टर में ही नहीं है, तो उस चैप्टर में पढ़ाया गया है कि डीडीटी पानी में जाता है और because of the food chain ये, ये घुस जाता है फाइटोप्लैंक्टन में, फाइटोप्लैंक्टन को के ज़रिए जू प्लैंक्टन में घुस जाता है, जू प्लैंक्टन के ज़रिए ये छोटी फिश में घुस जाता है, छोटे फिश के ज़रिए स्मॉल फिश में घुस जाता है, और स्मॉल फिश के ज़रिए इसको कौन, कौन खा जाता है, स्मॉल फिश को लार्ज फिश में चला जाता है, और लार्ज फिश को बर्ड्स खा लेती हैं। तो ये डीडीटी बर्ड्स में चला जाता है, और बर्ड्स में जाने के बाद ये क्या करता है बेटा, ये कॉज करता है थिनिंग ऑफ एगशेल्स। उनके जो एग है वो बहुत शेल्स उनकी पतली होती, पतली होने की वजह से बेटा वो अंडा जल्दी फुट जाता है। बच्चा अंदर डेवलप भी नहीं हुआ है बट हैचिंग पहले हो गई है, इसकी वजह से बर्ड का स्पीशीज़ डिक्लाइन होने लगता है। दैट मीन्स डाइवर्सिटी घट रही है। तो डीडीटी का हमने एग्जाम्पल लेकर के पोल्यूशन को एक्सप्लेन किया है और किस कदर पोल्यूशन स्पीशीज़ डाइवर्सिटी को घटा सकता है, ठीक है। तो पोल्यूशन से भी बेटा, अ, हमारा क्या हो रहा है, हैबिटेट लॉस हो रहा है एंड स्पीशीज़ भी, भी डिक्लाइन हो रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जब हम बहुत बड़े हैबिटेट को छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट कर देते हैं उसको हम फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। अब जंगल इतना बड़ा है, तुमने बीच-बीच में से जंगल का इस्तेमाल कर लिया अपने पर्पस के लिए। अब जिन ऑर्गेनिजम्स को, जिन बड़े-बड़े मैमल्स को लार्ज एरिया में रहने की आदत थी, इस एरिया से उस एरिया में घूमने की आदत थी, माइग्रेशन करने की आदत थी, उनकी एक्टिविटी तो सब खत्म हो गई ना। तो देखो क्या लिखा हुआ है, जब एक हैबिटेट को ब्रोक डाउन करते हैं स्मॉल फ्रेगमेंट्स में due to various human activities, तो जो मैमल्स होते हैं और जो बर्ड्स होते हैं जो लार्ज टेरिटरी को ऑक्यूपाई करते हैं और कुछ एनिमल्स जिनकी माइग्रेशन की आदत होती है, दे आर बैडली अफेक्टेड, जिसकी वजह से उनकी पॉपुलेशन क्या हो जाती है, डिक्लाइन, biodiversity का लॉस। नेक्स्ट कम्स हमारा ओवर एक्सप्लॉयटेशन। ओवर एक्सप्लॉयटेशन मतलब ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ कर लेना। तो ह्यूमंस हमेशा से ही नेचर पर डिपेंडेंट है। खाना हम कहाँ से खाते हैं बेटा, नेचर। घर, शेल्टर, ठीक है, बड़े सारे ऑर्गेनिजम्स कहाँ रह रहे हैं बेटा, हमारे नेचर के उसमें तो रह रहे हैं। अब शेर को जगह आपने थोड़ी दी है, नेचर ने प्रोवाइड की है उसको वो वाइल्ड लाइफ, है ना। तो जब लेकिन हमारी नीड ग्रीड में बदल जाती है और हमारी नेवर एंडिंग नीड है बेटा, कभी ख़त्म नहीं होती वो। तुम एक चीज़ ले लोगे तुम्हें दूसरी चीज़ चाहिए होगी, और ये अल्टीमेटली ग्रीड का रूप ले लेती है। और जब ग्रीड का रूप ले लेती है हम उसको ओवर एक्सप्लॉयटेशन कहते हैं। तो देखो लिखा हुआ है, जैसे second, where is the next page, हाँ ये देखो ये है, जैसे सेकेंड बेटा मैं उसको, अ, अरेंज कर दूँ उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। हाँ ये देखो, तो नेक्स्ट इन्होंने एग्जाम्पल दिया है कि जब हम ओवर एक्सप्लॉइट करते हैं, जैसे पैसेंजर पिजन को ओवर एक्सप्लॉइट किया गया बेटा, हाँ ये देखो ओवर एक्सप्लॉयटेशन किया गया, अ, स्टीलर सी काउ का, पैसेंजर पिजन का, ये सब जो एक्सटिंक्ट हुई है ना, that is because of the over exploitation by humans. और प्रेजेंटली हम बहुत सारे मरीन फिशिंग तो होती रहती बेटा, बहुत एक्सेस में मरीन फिश को एक्सप्लॉइट किया जा रहा है all around the world, over harvest किया जा रहा है, जिसकी वजह से now they are facing threat of extinction.
जो थर्ड क्राइटेरिया है एलियन स्पीशीज़ का इन्वेजन है। एलियन स्पीशीज़ वो जादू मूवी तो सबने देखी होगी, जो हमारे जैसा नहीं है, जो हमारे कंट्री का नहीं है, उसको एलियन बोलते हैं, एग्जॉटिक स्पीशीज़ कहते हैं। कब्जा जमाने की बहुत अच्छी खासी एबिलिटी होती है, रिप्रोडक्शन मोड बहुत हाई होता है, तो इसको इन्वेसिव स्पीशीज़ भी कहते हैं। तो जब एलियन स्पीशीज़ इंट्रोड्यूस होता है, चाहे इंटेंशनली हो अनइंटेंशनली हो, किसी भी पर्पस के लिए आए, उसमें से कुछ इन्वेसिव बन जाते हैं और डिक्लाइन करने लगते हैं, एक्सटिंक्शन होने लगता है हमारे यहाँ के नेटिव स्पीशीज़ का, जिसको हम इंडिजिनस स्पीशीज़ कहते हैं। अब एक एक एग्जाम्पल आपको याद रखना है। सबसे पहला एग्जाम्पल क्या है बेटा? नाइल पर्च का। नाइल पर्च को कहाँ इंट्रोड्यूस किया गया था? लेक विक्टोरिया में। बट इसके लेक विक्टोरिया के इंट्रोडक्शन की वजह से वहाँ पर 200 से ज़्यादा स्पीशीज़ जो नेटिव स्पीशीज़ थी, जिनका नाम था किचलिट फिश, वो एलिमिनेट हो गई थी। You must be familiar with the environmental damage caused and threat imposed to our native species by invasive weed species, carrot grass. Parthenium पढ़ाया गया होगा आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। ये वही है जो वीट के साथ मिक्स होकर के हमारे कंट्री में आ गया था, जिससे पॉलन एलर्जी भी होती है and it soon become invasive. तुमने ये शायद देखा होगा बेटा, नाम तुम सुनते हो, तुम गूगल करना इसकी इमेज। छोटे छोटे हर्ब्स होते हैं, जंगली पौधे होते हैं, ठीक है, वाइट वाइट छोटे छोटे फ्लावर आते हैं बेटा इसमें, और आप रेनी सीजन में आपने देखना बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाते हैं, ऐसे ही ग्रो कर जाते हैं, तो कोई ग्रो नहीं करता, इन्वेसिव है ना, अपने आप ग्रो कर जाते हैं, ताकत बहुत है इनमें ग्रो करने की, ठीक है। लैंटेना एक ट्रॉपिकल श्रब होता है बेटा अमेरिका में। वाटर हाइसिंथ आपको, आपने नहीं पढ़ा होगा, चैप्टर ही नहीं है, यस, बट ये अपनी खूबसूरती की वजह से, इसका, उसका फ्लावर, इसकी लीफ, सब कुछ इतना खूबसूरत था कि यूरोपियन के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था हमारे इंडिया में, और जैसे ही हमारे इंडिया के वाटर बॉडी में गया, इतने तेज़ी से स्प्रेड किया कि हमारे यहाँ के जो नेटिव एक्वेटिक प्लांट्स हैं ना, उनको एलिमिनेट कर दिया गया। जब आप ब्रिज से क्रॉस करते होगे ना, तो पानी में जब नीचे देखते होगे कभी उतर के, तो यही दिखाई देते हैं, इनको जलकुंभी कहते हैं बेटा, ठीक है। तो ये भी एक इन्वेसिव स्पीशीज़ है, बाहर से आया था, हमारे खुद के कंट्री का नहीं है, ठीक है। तो ये जो रीसेंट इलीगल इंट्रोडक्शन हुआ है अफ्रीकन कैटफिश का हमारे यहाँ, उस अफ्रीकन कैटफिश का नाम है क्लेरियस, ठीक है। एक्वाकल्चर पर्पस के लिए इंट्रोड्यूस किया गया था, but now it is posing a threat. हमारे यहाँ की जो कैटफिश है उनको एलिमिनेट किया जा रहा है। तो ये एग्जाम्पल्स एक दो तीन चार, ठीक है, आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट, को एक्सटिंक्शन। जितने भी ऑर्गेनिज्म म्यूचुअलिज्म वाले होंगे ना, जिनका ऑब्लिगेट रिश्ता होता है, दोनों फायदा एक दूसरे को प्रोड्यूस करते हैं, है ना, ये मैंने ही आपको पढ़ाया है। जैसे कोई एक पैरासिटिक स्पीशीज है, ठीक है, अगर उसका होस्ट स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो रहा है तो उससे एसोसिएटेड पैरासाइट भी एक्सटिंक्ट हो जाता है। प्लांट पॉलिनेटर का जो रिश्ता है, अगर पॉलिनेटर एक्सटिंक्ट होगा वो भी एक्सटिंक्ट हो जाएगा। जो भी को इवॉल्व करते हैं they become the example of co extinction as well, वो साथ साथ को एक्सटिंक्ट भी होंगे, ठीक है। जब एक स्पीशीज एक्सटिंक्ट होता है बेटा, ठीक है, when a species become extinct, जो प्लांट एंड एनिमल स्पीशीज उससे एसोसिएटेड होता है ऑब्लिगेटरी वे में, वो भी क्या हो जाता है, एक्सटिंक्ट। अगर एक होस्ट फिश स्पीशीज एक्सटिंक्ट होगी तो उससे एसोसिएटेड जो उसका पैरासाइट होता है वो भी सेम फेट को अचीव करता है, मतलब वो भी मर जाता है। अनदर एग्जाम्पल क्या है, is the case of co evolved plant pollinator. अगर पॉलिनेटर मरेगा प्लांट मर जाएगा, प्लांट मरेगा उसका पॉलिनेटर मर जाएगा, वाइसी वर्सा। तो ये चार रीजंस होते हैं जिसकी वजह से क्या होता है, biodiversity घट रही है। आपने हमेशा कुछ ही ऑर्गेनिजम्स का नाम सुना होगा जो एक्सटिंक्ट होने के खतरे में है। हमेशा बड़े बड़े स्पीशीज आपने देखा है, ब्लू व्हेल, रेड पांडा, हमारा बंगाल टाइगर, सिर्फ यही क्यों फेस करे एक्सटिंक्ट? ये बंदर, बंदर इतनी तबाही मचाते हैं बेटा, बंदर को कोई खतरा नहीं एक्सटिंक्ट होने का, कॉकरोचेस को कोई खतरा नहीं एक्सटिंक्शन का। That means there are certain criteria जिसके बेसिस पर हम ये कंक्लूड कर सकते हैं, okay for this reason this particular group of species को ज़्यादा खतरा है, they are more prone to vulnerable अपने एक्सटिंक्शन के लिए। चलो डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहला, इनकी लार्ज बॉडी साइज होती है, तो ये थोड़ा लेजी भी होते हैं ना, rhinoceros, lion. Large body size की वजह से इनकी बहुत सारे, इनको खतरा है एक्सटिंक्ट होने का, क्योंकि कुछ इसमें से कुछ ऑर्गेनिज्म शाई भी होते हैं, रिप्रोडक्टिव रेट भी कम होता है, पॉपुलेशन साइज भी कम होता है, तो ये सारे एट्रीब्यूट्स इनके एक्सटिंक्शन से लिंक्ड है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, जैसे जायंट पांडा और ब्लू व्हेल, इनकी पॉपुलेशन साइज कम है। चलो पॉपुलेशन साइज अगर कम है तो रिप्रोडक्शन एबिलिटी को बढ़ा दे, बट ये भी वो नहीं करते, इनका रिप्रोडक्शन रेट देखना कितना कम है, तो इसकी वजह से रिप्रोड्यूस कम करते हैं, स्पीशीज कम आते हैं, एक्सटिंक्ट होने का ज़्यादा खतरा है। उसके बाद अगर मैं बॉल्ड ईगल या बंगाल टाइगर का बात करूं तो हायर ट्रॉफिक लेवल, अगर हायर ट्रॉफिक लेवल में कोई रहता है ना बेटा पोजीशन में, तो उसको भी ज़्यादा एक्सटिंक्शन का खतरा है, because they are fixed on one और द टू अल्टरनेटिव पाथवे अपने खाने के लिए। और अगर किसी का फिक्स्ड हैबिटेट है और भागने का रूट भी एक ही है, ठीक है, फिक्स्ड हैबिटेट है बेटा, उसी में रहेंगे और वो हैबिटेट ही खत्म हो गया तो वो भी मर जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल वूपिंग क्रेन और ब्लू व्हेल, ब्लू व्हेल को इस वजह से भी खतरा है और ब्लू व्हेल को इस वजह से भी खतरा है। तो एग्जाम्पल के तौर पर समझाया गया है कि देखो इन ऑर्गेनिजम्स के लिए ये वजह है जिसकी वजह से वो एक्सटिंक्ट होने के कगार पर हैं और आने वाले कुछ टाइम पे वो हमेशा के लिए एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। वल्चर्स क्यों अब कम दिखाई देती हैं? अपने मम्मी पापा से पूछना, पहले दिखाई देती थी, अब इतनी कॉमन नहीं है, आपको सिर्फ जंगलों में दिखाई देंगे, कोई नेशनल पार्क जाते हो। वाई? एंडेंजर्ड कैटेगरी में आ गई हैं वो, खत्म होने लगी हैं वो, ठीक है। तो यही एग्जाम्पल है बेटा, बेस्ट एग्जाम्पल है स्पीशीज डाइवर्सिटी के डिक्लाइन होने का।
नेक्स्ट हम पढ़ेंगे, अब अगर हमें पता चली गया है बेटा कि डाइवर्सिटी घट रही है, तो now we are gonna discuss कि उसका कंजर्वेशन कैसे करें। कंजर्वेशन में हम दो क्राइटेरिया पढ़ेंगे, एक हम पढ़ेंगे why to conserve biodiversity and दूसरा पढ़ेंगे how to conserve biodiversity. Okay, so सबसे पहले हम पढ़ते हैं बेटा कि why should we conserve biodiversity. तो उसके तीन रीजंस होते हैं कि हमें biodiversity को कंजर्व क्यों करना चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे नैरोली यूटिलिटेरियन, इसको यूटिलिटेरियन लिखना, हम बात वही आएगी यूटिलिटेरियन। होता क्या है बेटा, हम ना प्लांट से या बाकी जो ऑर्गेनिज्म स्पीशीज मौजूद हैं उससे बहुत सारे सर्विसेज लेते हैं, ठीक है, यूटिलाइज करते हैं, उसको हम बोलते हैं नैरोली यूटिलिटेरियन। और क्योंकि ये जो भी सर्विसेज हैं ये इकोनॉमिकल सर्विसेज हैं, तो देखो लिखा भी हुआ है डायरेक्ट और इकोनॉमिक यूजेस। जैसे बेटा बहुत सारी मेडिसिन है, फर्नीचर हो गया, पेपर जिस पर आप लिखते हो, ये सब कहाँ से आ रहा है? प्लांट के प्रोडक्ट से आ रहा है। फल फ्रूट जो खा रहे हो प्लांट के प्रोडक्ट से आ रहा है। कपड़े, फाइबर्स कहाँ से आ रहे हैं? प्लांट के प्रोडक्ट से आ रहे हैं। तो देखो लिखा हुआ है we derive food from the plant, firewood लकड़ी जलाने का जो सामान है, ठीक है, आग जलाने का, फाइबर कॉटन वगैरह हो गया, कंस्ट्रक्शन मटेरियल घर भी बनता है ना बेटा वुडन, ठीक है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट जो होते हैं, ड्रग्स, ड्रग्स का यहाँ पर मतलब बेटा मेडिसिन से है। तो NCERT में लिखा हुआ है कि मोर देन 25% है ड्रग करेंटली सोल्ड किए जाते हैं मार्केट में वर्ल्ड वाइड, उनको कहाँ से डिराइव किया जाता है? मियरली 120 स्पीशीज ऑफ प्लांट। और बेटा, बेटा ये जो आयुर्वेदा वाला मेडिसिन वाला है ये तो कंप्लीटली हर्ब्स पे ही बेस्ड है, तो हर्ब्स कहाँ से आते हैं? प्लांट स्पीशीज से तो है। देखो लिखा हुआ है about 25,000 species of plants contribute towards the traditional medicine used by native peoples around the world. ये जो मलेरिया का जो दवाई निकला था ना बेटा, वो भी एक प्लांट के बाग से निकला था, है ना। तो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक सर्विस है, एटलीस्ट हम जो सर्विसेज उनसे डिराइव करते हैं इसकी वजह से थोड़ा सा इसकी इज्जत रखते हुए, ठीक, ठीक है, तो हमें नहीं डिस्ट्रॉय करना चाहिए। दूसरा आता है बहुत इंपॉर्टेंट ब्रॉडली यूटिलिटेरियन, बहुत ब्रॉड व्यू में बहुत इंपॉर्टेंस है इसका, और इसमें आती है हमारी इकोसिस्टम सर्विसेज। आपको पढ़ाया गया ना इकोसिस्टम सर्विसेज जो हमें फ्री में मिलती है, अगर हम उसका प्राइस टैग लगा लें तो बेटा हमारे सारे पैसे खर्च हो जाएंगे, हमें हमारे खरीदने की औकात नहीं है उसकी। It, it, it would be so expensive. But क्या आप हर सेकेंड जो ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हो, are you paying anything for that? No, you are not paying anything for that. आप जो स्नो को देख करके, बारिश को देख करके अच्छा महसूस करते हो, प्लेजर जो उठाते हो, उसको एस्थेटिक प्लेजर कहते हैं। आप कुछ देते हो उसका नहीं देते हो, you are not paying anything. जो प्लांट सॉइल को कंट्रोल कर रहा है, इरोशन को, फ्लड को कंट्रोल कर रहा है, नहीं, we are not paying anything ना। तो ये सारी सर्विसेज, ऑक्सीजन जो पॉलिनेशन करा रहा है, पॉलिनेटिंग एजेंट्स, एस्थेटिक प्लेजर, खूबसूरती देख करके प्रकृति की जो आप इंजॉय कर रहे हो, फ्लड एंड इरोजन कंट्रोल, ये सारे इकोसिस्टम सर्विसेज में आ रहा है। एटलीस्ट इन सर्विसेज की वजह से हमें अपने biodiversity को कंजर्व करना चाहिए। और तीसरा रीज़न ये है बेटा एथिकल, जिसमें आ जाती है मॉरल वैल्यूज। NCERT लिखा हुआ है every species, every species has integrate, integrate rule, integrate role to perform. NCERT कहती है आ, हमारी कि हर स्पीशीज़ अगर जो हमारे इस धरती पर हैं उनका अपना एक रोल है। हो सकता है हमें उनसे डायरेक्ट बेनिफिट नहीं मिल रहा हो, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसको उखाड़ करके फेंक दें। हर स्पीशीज़ का अपना एक रोल है सिस्टम में और उनकी मॉरल वैल्यू बनती है, हमारी मॉरल वैल्यू बनती है कि हमें उनको सेफ गार्ड करके रखना चाहिए, हमें उनको डिस्ट्रॉय नहीं देना चाहिए। वही मॉरल साइंसेज वाली बात आ जाती है। तो इन तीन रीजंस की वजह से we should conserve our biodiversity. अब कंजर्व करना ही है तो क्वेश्चन ये उठता है कैसे करें। दो बेसिक अप्रोच होते हैं डाइवर्सिटी को कंजर्व करने के लिए, एक होता है इन सीटू कंजर्वेशन और एक होता है ex situ conservation. In situ में क्या होता है बेटा, जब एक जगह पे जो स्पीशीज रह रहा है उसको वहीं पर कंजर्व कर लो तो हम उसको इन सीटू कहते हैं। एक्स सीटू उसको अपनी जगह से निकाल करके कहीं और ले जा करके उनको बचाते हो तो उसको एक्स सीटू कहते हैं। जैसे कोविड के टाइम पर जब बीमार पड़ते थे बेटा तो कुछ लोग अपने घर में ही इलाज करते थे, घर में ही क्वारंटीन करते थे, अपने ही घर में करना इन सीटू ऑन साइट। अपने घर से जब हालत खराब हो जाती लोग हॉस्पिटल जाते थे। अब हॉस्पिटल किसी का घर नहीं है ना, हो भी ना कभी भी भगवान की दुआ से, है ना, तो अपनी जगह से निकल के वो हॉस्पिटल में जाते थे, वहां अपने इलाज कराते थे off site, off ex situ conservation. ठीक है, तो सबसे पहले हम बोल पढ़ेंगे in situ conservation. In situ का ये आइडिया है बेटा, अगर पूरे घर को कंजर्व करोगे तो उसमें रहने वाला जो ऑर्गेनिज्म है वो नहीं बच जाएगा। पूरे जंगल को कंजर्व करोगे तो शेर ऑटोमेटिकली बच जाएगा। तो ये बेसिक आइडिया होता है इन सीटू का, घर को बचा लो, ऑर्गेनिज्म तो अपने आप बच जाएगा। तो इट ये एम्फसाइज करता है on the protection of entire ecosystem. और इसमें बेसिकली दो चीजें आती हैं, एक आता है हॉटस्पॉट और एक आता है प्रोटेक्टेड एरियाज। सबसे पहले हम पढ़ेंगे हॉटस्पॉट के बारे में। हॉटस्पॉट क्या होता है बेटा? देखो, किसी भी एरिया को आप हॉटस्पॉट डिक्लेयर कर सकते हो जहां पर प्लांट और एनिमल है, बट ऐसा ही नहीं कि तुम चाहो अपने घर को हॉटस्पॉट डिक्लेयर कर दो। देयर आर सर्टेन क्राइटेरिया जिसको मीट करना पड़ता है एक जगह को हॉटस्पॉट डिक्लेयर करने के लिए। और वो थ्री क्राइटेरिया क्या है बेटा, कि वहां पर स्पीशीज रिचनेस मतलब डाइवर्सिटी ज्यादा होनी चाहिए, पहला क्राइटेरिया। दूसरा बेटा, वहां पर एंडेमिज्म ज्यादा होना चाहिए। एंडेमिज्म का मतलब है बेटा वहां पर एंडेमिक स्पीशीज प्रेजेंट होने चाहिए। एंडेमिक स्पीशीज मतलब species present Species found in one area and not present and not present anywhere else. अगर कोई एक स्पीशीज एक ही जगह पर मिले कहीं और नहीं, तो हम उसको एंडेमिक स्पीशीज कहते हैं, इस फिनोमिना को एंडेमिज्म कहते हैं, ठीक है। उसके बाद वहां पर डिग्री ऑफ थ्रेट, biodiversity का लॉस बहुत ज़्यादा हो, जिसकी वजह से वहाँ पर जो स्पीशीज़ हैं उनको एक्सटिंक्ट होने का खतरा ज़्यादा हो। जब एक जगह पर, एक पार्क में, एक एरिया में इस प्रकार के तीन क्राइटेरिया होंगे, तब आप उसको हॉटस्पॉट डिक्लेयर कर सकते हो। ऐसा नहीं है भाई ये तीन क्राइटेरिया मीट करेंगे कर दो। कहते हैं बेटा कि अगर तुम हॉटस्पॉट डिक्लेयर करके, क्योंकि हॉटस्पॉट डिक्लेयर कर दोगे तो वहाँ का लोगों का आना जाना बंद हो जाएगा, वहाँ पर सबका एम्फोसाइज किस पे होगा, कंजर्व करना है, डिस्ट्रॉय नहीं करना है। और इस तरीके से अगर आप हॉटस्पॉट को कंजर्व करते हो तो जो ऑन गोइंग मास एक्सटिंक्शन है ना, उसको तीस प्रतिशत घटा सकते हो। इनिशियली 25 हॉटस्पॉट्स को all around the globe identify किया था कि हाँ इनमें पोटेंशियल है हॉटस्पॉट बनने की, बट अब उनका नंबर बढ़ करके 34 हो चुका है एज पर दी NCERT. इन इन 34 में बेटा तीन हमारे कहाँ पर हैं, इंडिया में है, ठीक है। तो देखो लिखा हुआ इनिशियली सिर्फ 25 हॉटस्पॉट थे, बट अब 34 हॉटस्पॉट है, और इतने हॉटस्पॉट सिर्फ लेस देन 2% एरिया लैंड को ऑक्यूपाई करते हैं, और अगर इन एरिया को कंजर्व कर लोगे तुम 30% biodiversity को लॉस को घटा सकते हो। तीन जो इंडिया में है वो वेस्टर्न घाट और श्रीलंका वाला जो एरिया है वहां पर जो स्पीशीज रिचनेस है वो एरिया, इन इंडिया और जो बांग्लादेश और ये म्यांमार का जो बॉर्डर है वहां वाला रीजन हॉटस्पॉट है, और एक हिमालय वाला। तो हिमालय को हम कहते हैं हमारा रिचेस्ट हॉटस्पॉट है क्योंकि वहां पर डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। नेक्स्ट हमारा जो इन सीटू में आता है एरियाज, प्रोटेक्टेड एरियाज। नाम से पता चल रहा है इन एरियाज को प्रोटेक्ट किया जाता है in order to conserve the biodiversity. तो प्रोटेक्टेड एरिया में आता है सैक्रेड ग्रुप्स और सैक्रेड लेक्स, फिर आता है एक बायोस्फीयर रिजर्व और आता है national park and wild life sanctuaries. Biosphere reserve it could be terrestrial और it could be aquatic. सबसे पहले हम एक एक करके सारी बातें करेंगे। सबसे पहले आ रहा है नेशनल पार्क और सेंचुरीज। आप बहुत सारे नेशनल पार्क विजिट करते होगे, Corbett national park, Ranthambore national park, ठीक है, आपने सुना होगा पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी केरल में है, famous for birds and tigers, ठीक है, अ, श्रीनगर में है डाचीगम नेशनल सेंचुरी। तो पार्क में और सेंचुरी में फ़र्क क्या होता है? पार्क में क्या होता है बेटा, कौन मेंटेन करता है? गवर्नमेंट ऑब्वियसली, और यहाँ पर वाइल्ड लाइफ के बेटरमेंट के लिए कंजर्वेशन प्रैक्टिसेस होती हैं। और इस वाइल्ड लाइफ में फ्लोरा और फाउना, फ्लोरा मतलब प्लांट और फाउना मतलब एनिमल, दोनों को कंजर्व किया जाता है, ये दोनों के लिए हैं पार्क्स, ठीक है। और यहाँ पर जो ग्रेजिंग है, गाय भैंस को चराना अलाउड नहीं है, ट्रीज गिर रहे हैं गिराना अलाउड नहीं है, ठीक है, हैबिटेट मैनिपुलेट नहीं कर सकते आप अपनी ओन पर्पस के लिए, और कल्टीवेशन भी अलाउड नहीं है। ये एक्टिविटीज इन जगह पर गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती है। और सबसे पहला नेशनल पार्क था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो बहुत फेमस है उत्तराखंड में, जो है फेमस फॉर टाइगर्स, बहुत लोग जाते भी है सफारी करने, आप भी गए होगे शायद, है ना। सेंचुरीज में क्या होता है बेटा, इसमें सिर्फ फाउना के कंजर्वेशन के लिए प्रोटेक्ट किया जाता है। ये कुछ ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड होते हैं जहाँ पर स्पेसिफिक वाइल्ड लाइफ एनिमल्स मिलते हैं और यहाँ पर एनिमल्स का ही प्रोटेक्शन का बेसिकली आइडिया होता है। यहाँ पर कुछ एक्टिविटीज अलाउ कर देती है गवर्नमेंट, जैसे, अ, यहाँ पर हमारे फॉरेस्ट प्रोडक्ट अगर कुछ हैं गिर रहे हैं तो उनको कलेक्ट कर सकते हो, टिम्बर को हार्वेस्ट कर सकते हो, लैंड को टिलिंग वगैरह अलाउड होती है, और यहाँ पर प्राइवेट ओनरशिप अलाउड है। ये एक्टिविटीज़ यहाँ पर अलाउड नहीं होती हैं। ये कुछ डिफरेंसेस हैं। 90 नेशनल पार्क आइडेंटिफाई किए गए हैं एंड 448 नेशनल सेंचुरीज, ठीक है। फिर एक आता है हमारा बायोस्फीयर रिजर्व। इसमें एक एरिया को, एक पार्क को कन्वर्ट किया जाता है बायोस्फीयर रिजर्व में। ये आइडिया किसने दिया था बेटा? यूनेस्को ने और मैब ने। यूनेस्को ने इसको लॉन्च किया था इस कंसेप्ट को in the 1975 United Nation Education Scientific Cultural Organisation, आपसे नहीं पूछेगा, ठीक है, and man and biosphere programme, इसको मैब कहते हैं। इसको मैनेज कौन करता है? यहाँ पर ट्राइबल पीपल रहते हैं। ट्राइबल पीपल जंगल में रहते हैं ना बेटा, तो वहां पर वो सिर्फ रहने के मकसद से नहीं रहते, वहां पर उनका बहुत ज्यादा, अ, कहते हैं ना लगाव होता है। They are, they have a very integral role वहां पर रह करके, और वही मैनेज और प्रोटेक्ट करते हैं इस एरिया को। बेसिक कंसेप्ट आइडिया क्या है इस एरिया का कि जो सबसे अंदर वाला जोन है जहां पर रिच स्पीशीज प्लांट और एनिमल दोनों हैं, तो यहाँ पर इसको कोर जोन कह देते हैं, इसको अनडिस्टर्ब जोन, यहाँ पर किसी का जाना अलाउड नहीं होता है। फिर इससे बाहर वाला एक एरिया आता है बफर जोन, यहाँ पर स्टूडेंट्स को जाना अलाउड है, क्योंकि स्टूडेंट्स अगर रिसर्च वगैरह कर रहे होंगे तो वो जा करके वहाँ पर रिसर्च वगैरह एक्टिविटीज कंडक्ट कर सकते हैं। सबसे बाहर वाले जोन को हम ट्रांजिशन जोन कहते हैं, और यहीं पर देखो घर बना हुआ है, that is means यहीं पर tribal people human settlement allowed है, और ये यहाँ पर रह करके इसको मैनेज और प्रोटेक्ट करते हैं। तो tribal people they have a integral role in this system. देखो पहला लाइन लिखा भी हुआ है। कितने बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं? 14 बायोस्फीयर रिजर्व्स हमारे इंडिया में हैं। नाम आपको जानने की जरूरत नहीं है, इनमें से बहुत सारे नाम आपने सुने हुए होंगे, ठीक है, लेकिन आपको अभी, अ, यूपीएससी की तैयारी नहीं कर रहे हो तो आपको जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है, बस आपको 14 नंबर जानने हैं। इसके बाद आता है बेटा सैक्रेड ग्रोव। सैक्रेड का आपको मतलब समझ में आएगा, किसी जगह को एरिया को थोड़ा रिलीजियस सेंटिमेंट से जोड़ दो, ठीक है। वैसे ही वो लोग वहाँ पूजा पाठ शुरू कर देते हैं, थोड़े इंडिया के लोग वैसे भी ऑर्थोडॉक्स हैं, है ना, होना भी चाहिए, थोड़ा ठीक भी है थोड़ा नहीं भी है, इट्स ओके। इससे फायदा हमारा को मिल रहा है कि हमारी biodiversity कंजर्व हो जा रही है, क्योंकि सैक्रेड ग्रोव्स ऐसी जगह है जहां पर लास्ट रिफ्यूजीज रह गए हैं रेयर और थ्रेटेंड स्पीशीज के। अगर ये खत्म हो गए ना तो एक्सटिंक्ट हो जाएंगे ये सारे स्पीशीज। तो कुछ कुछ जगह को आइडेंटिफाई किया गया है कि अच्छा यहाँ पर, अ, रेयर एंड थ्रेटेंड, थ्रेटेंड स्पीशीज है तो इनको बचाया जाए, तो उनको डिक्लेयर कर दिया गया है सैक्रेड ग्रोव्स की तरह। जैसे, अ, खासी एंड जयंतिया हिल्स मेघालय में है, अरावली हिल्स राजस्थान में है, वेस्टर्न घाट कर्नाटक और महाराष्ट्र वाला, और Surguja Chanda and Bastar areas of Madhya Pradesh, इनको आइडेंटिफाई किया गया है as a sacred groves. In Meghalaya जो सैक्रेड ग्रूव्स है इनको सैक्रेड फॉरेस्ट भी बोलते हैं। They are actually the last refugees for a large number of rare and threatened plant species. ठीक है, जैसे कुछ सैक्रेड रिवर्स भी होती हैं, लेक्स भी होते हैं, तो लोग उनमें कूड़ा कचरा उनकी पूजा पाठ करने लगते हैं, तो उनको साफ सुथरा रखना पसंद करते हैं। उसी बेसिक आइडियोलॉजी से ये नाम और ये एरियाज को आइडेंटिफाई किया गया है। नेक्स्ट कम्स हमारा, आ, अच्छा ये बायोस्फीयर रिजर्व का अगर आपसे पूछा जाए फंक्शन क्या है, तो कंजर्वेशन तो करना ही है, डेवलपमेंट भी है, और स्टूडेंट्स वगैरह अलाउड होते हैं जाना, तो रिसर्च, मॉनिटर और एजुकेशन पर्पस के लिए होता है। नेक्स्ट एक्स सी टू में अगर आपको बताऊं तो हमारे घर में जो गार्डन्स हैं they are the part of ex situ, हम उसको अच्छे से मैनेज, कंट्रोल और मेंटेन करके रखते हैं। उसके बाद जो सीड बैंक होता है, पॉलन बैंक, जीन बैंक, देखो पॉलन पेड़ पर रहने के लिए बना है, सीड जमीन में रहने के लिए बना है, बट हम उसको जार में बंद करके प्रिजर्व करते हैं एट ठंडे टेम्परेचर पर, जैसे पॉलन को करते हैं, उसको क्रायो प्रिजर्वेशन कहते हैं। तो सीड जार में बंद होने के लिए नहीं बना है, that means उसको अपनी जगह से हटा करके तुम कंजर्व कर रहे हो, एक्स सीटू कंजर्वेशन है। जूलॉजिकल पार्क, जू जाते हो, शेर वहां पर मिलता है, शेर की वो जगह है नहीं, शेर की तो जंगल जगह है, that mean जंगल से निकाल करके तुमने उसको वहां रखा है, क्र-, वो एक तरीके का एक्स सीटू कंजर्वेशन है। बोटानिकल गार्डन सबको पता है, वहां पर कलेक्शन होते हैं जिंदा प्लांट स्पीशीज के, तो एक प्रकार वो एजुकेशन पर्पस के लिए भी होता है, apart from this ex situ conservation के लिए भी होता है। आर्बोरेटा भी एक प्रकार का बोटेनिकल गार्डन ही होता है, बस फर्क ये होता है कि इसमें सिर्फ बड़े-बड़े वुडी ट्रीज को कलेक्ट किया जाता है एक्स सीटू कंजर्वेशन के लिए। जूलॉजिकल पार्क्स पता ही है, एक्वेरियम आपको पता है, वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क्स, ये सारे एग्जाम्पल बनते हैं एक्स सीटू कंजर्वेशन के लिए, जहां पर एनिमल्स या प्लांट स्पीशीज को अपनी जगह से निकाल करके कहीं और बचाया जाता है, कंजर्व किया जाता है। Next and the last topic comes the conventions of the biodiversity, जिसमें सबसे पहले आता है अर्थ समिट।
अर्थ समिट हुआ था 1992, नाम था रियो दी जेनेरियो, ब्राजील में। इनका मोटो क्या था बेटा? biodiversity के लॉस को बचाओ, प्लस जो रिसोर्सेज हैं जो हम प्लांट से लेते हैं उसको ओवर एक्सप्लॉइट मत करो, सस्टेनेबल तरीके से इस्तेमाल करो, सो दैट तुम्हारी जो आने वाली जनरेशन है उनको तो मिल सके, वो भी तो फायदा उठा सके। प्रदूषित इन्वायरमेंट क्यों दो, कम स्पीशीज क्यों दो, क्योंकि इकोसिस्टम हेल्दी नहीं रहेगा फिर, है ना। तो देखो क्या लिखा हुआ है, it is called upon on all the nations कि वो अप्रोप्रिएट मेजर्स लें हमारी biodiversity को कंजर्व करने के लिए और जो रिसोर्सेज हैं उसको सस्टेनेबल तरीके से इस्तेमाल करने के लिए। ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी सुना होगा ना आपने। फिर एक वर्ल्ड समिट किया गया था बेटा सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे 2002 में किया गया था जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में। 190 कंट्री ने प्लेज लिया था कि वो एक सिग्निफिकेंट रिडक्शन शो करेंगे in the current rate of biodiversity global, regional और लोकल लेवल्स पर बाय दी 2010। बाद में भी आप क्लाइमेट चेंज पे तो आए दिन मीटिंग होती रहती है, बट हमारे यहाँ यही दो एक कन्वेंशन है, एक अर्थ और एक वर्ल्ड, यही आपको याद करना है बेटा। सो ये था हमारा रिवीजन इस चैप्टर का, होप आपके लिए यूजफुल होगा और सैम्पल पेपर डिस्कशन में ज़रूर मिलना, क्योंकि आपको अभी आपने रिवाइज किया है सारे चैप्टर्स, आप इस कॉन्सेप्ट को लगाना कैसे है क्वेश्चन में ये भी तो सीखना बचा है आपके लिए। सो मिलते हैं सैम्पल पेपर डिस्कशन में। Till then bye bye and take care everyone, bye bye everyone.